Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों की पढ़ाई काफी अच्छे से चल रही होगी। थोड़ा सा लेट हो गए चैप्टर नंबर सिक्स का पहला लेक्चर लाने में। एक्चुअली थोड़ा सा थोड़ा सा मेरी तबीयत जो थी वो गड़बड़ हो गई थी, जिसकी वजह से बेड रेस्ट पे चला गया था मैं एक्चुअली। That's why ये लेक्चर थोड़ा सा क्या हो गया, डिले हो गया। ठीक है, अब इसके बाद लेक्चर क्या आते रहेंगे, कंटिन्यू आते रहेंगे। ठीक है, तो पढ़ाई फिर से शुरू कर दो, कमर कस लो और स्टार्ट करते हैं chapter number six, drugs acting on autonomic nervous system. Autonomic nervous system क्या होता है, बहुत से लोगों को पता ही नहीं होगा ऑटोनॉमिक क्या होता है। खैर आएंगे इसके ऊपर। यहां हम पढ़ेंगे सिंपैथोमिमेटिक मिमिक्री। मिमिक्री पता ना क्या होता है, मिमिक्री करना, किसी की नकल करना। तो सिंपैथो की, सिंपैथो की मिमिक्री करने वाले एजेंट। सिंपैथो क्या चीज है देखेंगे अभी, रिलैक्स, ठीक है ना। सिंपैथो की मिमिक्री करने वाले ड्रग, हमारी बॉडी में कोई चीज है सिंपैथो नाम की, ठीक है ना। आओ देखते हैं। तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है हमारे कोर्स में, तीन कैटेगरी में है। डायरेक्ट एक्टिंग, जो डायरेक्ट एक्ट करेंगे, इनडायरेक्ट एक्टिंग, डायरेक्ट तो एक्ट नहीं करेंगे बट इनडायरेक्टली काम बढ़वाएंगे, कैसे देखेंगे। और एजेंट विद मिक्स्ड मैकेनिज्म, इन दोनों के या तो ये या ये दो या दोनों मिला जुला का असर करेंगे ये लोग। तो सिंपैथोमिमेटिक पहला टॉपिक है हमारे पास, drugs acting on autonomic nervous system. तो पहले समझ लें फिर से, जैसे कि हमने लास्ट पढ़ा था drugs acting on central nervous system. तो क्या है ये ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, चलें देखें, मजा आने वाला है। Okay, drugs acting on autonomic nervous system. फिर से कुछ माइंड नर्चरिंग पॉइंट, ये केवल कॉन्सेप्ट समझने के लिए है कि आखिरकार ये है क्या, कहां काम करने वाले हैं ये ड्रग्स हमारी बॉडी में, है ना। ऐसे ना लेके चल गए पढ़ने बैठ गए हम लोग। आओ देखें, हम सबको पता है हमारी बॉडी में क्या होता है, नर्वस सिस्टम होता है। एक ही नर्वस सिस्टम है जिसके दो पार्ट होते हैं, एक सेंट्रल नर्वस सिस्टम, इसके अंदर कौन है, brain and spinal cord. Clear है, ये हम देख चुके हैं। ब्रेन और ब्रेन से निकलता हुआ स्पाइनल कॉर्ड जो रीढ़ की हड्डी में होता हुआ जाता है हमारा, है ना। तो ये हो गया सेंट्रल नर्वस सिस्टम। एक होता है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। ये पेरिफेरल क्या है? पेरिफेरल बच्चों कुछ और नहीं है। पेरिफेरल में क्या रहेगा, इससे मतलब यहां से या तो डायरेक्ट ब्रेन से या स्पाइनल कॉर्ड से कुछ नर्व्स निकलेंगी साइड से, और ये कहां जाएंगी, कोई किडनी में जा रही है, कोई लीवर को टच करेगी, मतलब अफेक्ट करेगी, ठीक है ना, कोई आंतों को जा रही है, कोई हाथ की उंगलियों पे जा रही है। तो ये जो साइड की जो नसें निकल रही हैं, हमारी नर्व्स निकल रही हैं, है ना, साइड वाली, पेरिफेरल। पेरिफेरल एक इंग्लिश का वर्ड है जिसका मतलब होता है बाहरी या बाहर की तरफ। तो जो नर्वस सिस्टम एक बीच का हो गया हमारा ब्रेन और बीच की रीढ़ की हड्डी से निकलता हुआ स्पाइनल कॉर्ड, और एक हमारा साइड से निकल रहा है, यहाँ से होता हुआ जा रहा है। इसके अलावा साइड साइड में क्या है, चेस्ट है, इधर क्या है, हार्ट है, इधर स्टमक है, इधर लिवर है, इधर तो किडनी है। ये साइड साइड में हमारे ऑर्गन्स हैं, उनके ऊपर जो असर डालेंगे उनको हम लोग क्या बोलते हैं, ऐसा नर्वस सिस्टम, उसको कहा गया है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। आओ देखें, इसके भी दो पार्ट हैं पेरिफेरल के। एक है ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, ऑटोनॉमिक जो हमारे कंट्रोल में नहीं है। कैसे? Communicate with internal organs and gland. ये जो नर्वस सिस्टम है हमारे इंटरनल ऑर्गन, हार्ट बीट को फास्ट कर देगा, हमारे कंट्रोल में नहीं है, हार्ट बीट को स्लो करेगा, हमारे कंट्रोल में नहीं है, है ना। आ, किसी ग्लैंड का सिक्रेशन, हमारे मुंह से थूक निकलता है, सलाइवा निकलता है, हमारे कंट्रोल में नहीं है, थूक सूख जाता है, हमारे कंट्रोल में नहीं है। तो ऑटोनॉमिक, ऑटोनॉमिक ध्यान रखना, जो अंदर के ऑर्गन्स का कंट्रोल जो हमारे बस में नहीं है, यही हमारी चैप्टर की हेडिंग भी है। बात समझ में आ रही है? ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम जो हमारे बस में नहीं, ऑर्गन्स एंड ग्लैंड्स, ऑर्गन्स कौन कौन से हैं, लिवर, किडनी, ठीक है ना, इंटेस्टाइन, ये सब ऑर्गन्स आ गए। ग्लैंड्स, सेलेवरी ग्लैंड है, पेंक्रियास है, लिवर है। और दूसरा इसी में आता है सोमेटिक नर्वस सिस्टम, ऐसा नर्वस सिस्टम जो हमारे कंट्रोल में रहता है, मतलब कि मतलब जो चीजें हमारे कंट्रोल में है उसको कंट्रोल करने वाला, जैसे कि हाथ की मांसपेशियां हमारे कंट्रोल में है, लेकिन हम गर्म चीजों को छूते हैं तो हाथ एकदम पीछे हटता है, है ना, देखा था ना हम लास्ट उसमें, हाथ पीछे हटा तो क्या था ये, दैट इज वॉलंटरी मसल्स, यानी कि जो हमारे कंट्रोल में है चीजें, जब उनको कोई सिस्टम कंट्रोल करता है, नर्वस सिस्टम का पार्ट, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सोमेटिक नर्वस सिस्टम। और बॉडी की ऐसी चीजें जो हमारे कंट्रोल में नहीं है, अगर हमारा नर्वस सिस्टम उनको कंट्रोल कर रहा है तो हम उसको क्या कहते हैं, autonomic nervous system. Sense organ है ना, इसमें आंख, नाक, कान, ये हमारे बस में है, नाक बंद कर लेंगे सांस नहीं आएगी, है ना, ये सब हमारे क्या है, बस में है, that is called somatic nervous system. इसका जिक्र नहीं आ रहा है, अब किसका जिक्र होने वाला है आज, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम का। अब ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम में भी दो है, अच्छा पहले उसको खत्म कर लेते हैं। सोमेटिक में क्या आता है, सेंसरी और मोटर। सेंसरी का मतलब क्या हुआ, हमने छुआ, सेंस हमारे दिमाग में आया, तो ये वाली जो नर्व क्या कहलाएगी, सेंसरी नर्व। और दिमाग ने एक्शन भेजा, यहां की मसल को हाथ खींच पीछे, और हाथ पीछे खींचा, ये जो वापस एक्शन लेके जो नर्व्स आई है उसको कहते हैं हम लोग मोटर। उसको हम लोग क्या कहते हैं, मोटर नर्व्स कह लो, उसको एफरेंट नर्व कह लो, ठीक है ना, या मोटर आउटपुट कह लो। इसे सेंसरी इनपुट बोल दिया गया। इनपुट क्यों? क्योंकि ये हमारे ब्रेन में सिग्नल भेज रही है। बात क्लियर होगी? तो इसका जिक्र तो अभी हमको नहीं करना है। आ जाते हैं अपने मुद्दे पर।
ऑटोनोमिक। क्लियर है? हमारी बॉडी के इंटरनल ऑर्गन्स जो हमारे कंट्रोल में नहीं है, ठीक है ना, उनको हम लोग क्या बोलते हैं? Autonomic nervous system. नेक्स्ट, इसके दो पार्ट हैं, सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक। ऑटो नर्वस सिस्टम के दो पार्ट फर्दर तोड़ दिए गए हैं, सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक। सिंपैथेटिक को कहा गया है, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है ये भाई, तुम्हें किसने बुलाया और तुम क्यों आए, जाओ भाई गए, ठीक है, ओके। तो देखते हैं सिंपैथेटिक डिवीजन, अराउजिंग, अराउजिंग मतलब अराइज मतलब उकसाने वाला, एक्साइट करने वाला, अराउज जो एक्साइट करे, और पैरासिम्पैथेटिक डिवीजन काम, जो शांत कर दे, जो क्या कर दे, शांत कर दे। अभी है क्या अराउज करना, शांत करना, सुनो बात को। अब अचानक तुम जा रहे हो रास्ते में, ठीक है, इमेजिन करो जिससे तुम्हें डर लगता है, लेट इमेजिन करो अचानक से एकदम शेर आ गया या भूत, डरते हो तो भूत आ गया एकदम से, क्या होगा? जैसे भूत आएगा, देख लिया, डर की वजह से हार्ट बीट फास्ट, पसीने छूट रहे हैं, रोंगटे खड़े हो रहे हैं, आंख की पुतलियां फैल गई हैं, कईयों का तो पेशाब छूट जाएगा। खैर पेशाब छूटने का मतलब है जो यूरिनरी ब्लैडर के पास जो मसल्स होती है ना, हमारे यूरिन को कंट्रोल करती हैं कि निकलने नहीं देती हैं, वो डर की वजह से लूज पड़ जाती हैं, ठीक है, अलग तरीके से नहीं लेना इसको। तो ये सारे काम कौन करवा रहा है? सिंपैथेटिक, अराउज, एक्साइट, यानी कि सिंपैथेटिक को हम लोग कहते हैं triple F, flight, fear and fight. Flight से भी डर लगता है, फाइट होती है तब भी डर लगता है, और फियर डर लग रहा है तो डर लग ही रहा है। उस समय हमारा ये वाला सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। अब हार्ट बीट बहुत फास्ट है, डर लग रहा है, और जब शेर चला गया तो उस हार्ट बीट को नॉर्मल भी तो करना है, है ना, तो पैरासिम्पैथेटिक एक्टिव हो जाएगा, हार्ट बीट को नॉर्मल करेगा, पसीना साफ करेगा। जो <clears throat> इसमें सिंपैथेटिक में हमारा मुंह का थूक सूख गया था, है ना, डर की वजह से। ये बात समझ रहे ना, हमारी बॉडी की एक्टिविटी इमेजिन कर लो, किसी चीज से कभी ना कभी ऐसा हुआ होगा। तो डर की वजह से जितनी भी हमारी बॉडी के अंदर काम हुआ, घबराहट हुई, हम कपे, हार्ट बीट फास्ट हुई, वो सब कौन करवाता है? सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। यानी कि कुछ ऐसी नर्व्स हैं जो ये सारे काम करवाती हैं, उनको बोला गया सिंपैथेटिक नर्व्स। और इसका उल्टा जो हमको फिर शांत करेंगे, भैया शांत हो या डर चला गया, डर चला गया, वो नर्व्स को हम लोग क्या कहते हैं? Parasympathetic nerves. अब इमेजिन करो तुम्हारी हार्ट बीट स्लो है, बीपी लो है, तुमको ऐसी मेडिसिन दी जाएगी कि तुम्हारी पैरासिम्पैथेटिक नर्व्स एक्टिव हो जाएगी, हार्ट बीट फास्ट हो जाएगी, बीपी बढ़ जाएगा। बात समझ में आ रही है ना? तो यही तो दवाइयां काम कर रही हैं। क्लियर है? तो आज पूरी बात होने वाली है ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम में sympathetic and parasympathetic nervous system की। क्लियर है? चले बढ़े आगे। ओके, अब देख लेते हैं सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक। सिंपैथेटिक जो नर्व, जो नर्व्स सिंपैथेटिक का काम करती हैं और जो नर्व पैरासिम्पैथेटिक का काम करती हैं, क्या क्या करती हैं, आओ एक बार उनका वो देख लेते हैं ना हम लोग, क्या डिफरेंस समझते हैं। ये आ गया इसका बड़ा प्यारा सा डिफरेंस। ओके, तो आओ देखें जा रहे हैं यहाँ पर difference between S A N S, ठीक है ना, sympathetic autonomic nervous system and parasympathetic autonomic nervous system. आओ difference between sympathetic nervous system, autonomic nervous system और पैरासिम्पैथेटिक ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम। तो मैंने पहले बात था क्या करेगा ये, फाइट एंड फ्लाइट जब होगा तो एक्टिवेट हो जाएगा, अलर्ट कर देगा। हम लोग एकदम अलर्ट हो गए, अरे कोई है, मान लो घर में कोई चोर घुसा है, लगा कोई है, अलर्ट हो जाते हैं हम लोग ना, अलर्ट हो गए। हार्ट रेट, ये एरो बना हुआ मतलब इंक्रीज, अप एरो का मतलब क्या हो गया, कोई चीज इंक्रीज कर रही है। डाउन एरो का मतलब क्या हो जाएगा, कोई चीज डिक्रीज कर रही है। हार्ट रेट इंक्रीज कर गई, ब्रीदिंग रेट, सांसें तेज तेज चलने लगती है, ठीक है। ब्रोंकोडायलेशन, जो हमारी ब्रोंक्योल समझ रहे हो, फेफड़ों में आखिरी में जाकर के जो ब्रोंके, ये तो एल्वियोलाई हो गया, ये क्या होता है, एल्वियोलाई, ठीक है ना। और ये क्या है, ब्रोंकाई, ये फैल जाती है। फैलने से क्या होगी, सांस हवा बहुत इजीली अंदर बाहर आ सकेगी, तो हम लोग तेज तेज सांस ले पाएंगे। Cardiac and skeletal muscle blood flow increase in, arrow का मतलब इंक्रीज इन कार्डियक, हार्ट के मसल्स में और हमारी मांसपेशियों की मसल्स में ब्लड फ्लो, फ्लो अचानक से तेज हो जाएगा। कभी देखा है जो बच्चा दौड़ता भी नहीं है, अचानक गली में जा रहा हो कुत्ता दौड़ जाए, <laughs> कितना तेज रन आता है ना, हमारी बॉडी में एकदम ब्लड सर्कुलेशन तेज हो जाता है। कौन कर रहा है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, ठीक है ना। Gut blood decrease in gut blood flow, यानी कि हमारा डाइजेशन जो है वो कहीं ना कहीं रुक जाएगा, सारा खून वहां से निकल आएगा, है ना। जब हम खाना खाते हैं तो वहां पे डाइजेशन की, डाइजेशन में हेल्प करने के लिए खून जाता है। खून कहेगा भैया पचाएंगे बाद में, पहले बचा लें, वो सारा खून वहां से निकल आता है। तो ब्लड फ्लो वहां पर गट, गट यानी कि हमारा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट वहां डिक्रीज कर जाएगा। Decrease cutaneous blood flow, cutaneous मतलब जो हमारी स्किन वाला खाल होती है, स्किन के जस्ट नीचे की परत होती है, खाल के नीचे की परत, उसे कहते हैं क्यूटेनियस, वहां डिक्रीज कर जाएगा। एनर्जी चाहिए, ग्लूकोज चाहिए, तो ब्लड के अंदर शुगर बढ़ जाएगी। कौन बढ़ा देगा, ये बढ़ा देंगे। टेम्परेचर बॉडी का, बॉडी का टेम्परेचर हीट हो जाता है ना, कोई काम करना है, एक्ट करना है। गट कॉन्ट्रैक्टिलिटी, यानी कि जो हमारा गट, हमारा पाचन क्रिया के लिए लगातार जो मांसपेशियां होती हैं पेट की और आंतों की, उन्हें लगातार ऐसे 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 श्रिंक करना होता है, वो रुक जाएगा, हल्का पड़ जाएगा। क्यों? वहां खून है ही नहीं, खून चला गया कहाँ, फ्लाइट और फ्लाइट की वजह से पूरी बॉडी में चला गया, जगह जगह पे जहां जहां जरूरत है उसको।
डिक्रीज कर गया। डिक्रीज ब्लैडर कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी, ब्लैडर की कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी डिक्रीज कर जाती है, ब्लैडर उतना सिकुड़ के नहीं रह पाता, फैल जाता है। जहां ये फैला वहीं पर यूरिन बॉडी से पास हो जाती है, इसलिए कई बार हम लोग कहते हैं डर की वजह से किसी का यूरिन निकल जाता है। देन आता है हमारे पास सेलिवेशन, जो हमारा थूक है वो सूख जाएगा, डिक्रीज है ना, डाउनवर्ड एरो है, डिक्रीज इन सेलिवेशन, मुंह सूख जाता है डर की वजह से, है ना। लैक, लैक्रामेशन यानी कि आंसू सूख जाते हैं, थोड़ी देर का आंसू आंसू सब गायब हो जाते हैं। डाइजेशन डिक्रीज कर जाएगा, ठीक है। तो क्या चीज इंक्रीज कर रही है, क्या चीज डिक्रीज कर रही है, बात समझ में आ रही होगी। तो ये सारी एक्टिविटी तुम लोगों ने देखी होगी, अब की बार कभी डर लगे तो देखना क्या ये सब वाकई में हो रहा है, ठीक है। इसके जस्ट अपोजिट कौन हो जाएगा, आ, ये PNS, peripheral <coughs> sorry parasympathetic autonomic nervous system, rest and digest, यानी कि जिस समय हमको रेस्ट चाहिए होता है कर रहे होते हैं या डाइजेस्ट कर रहे होते हैं उस समय ये एक्टिव रहता है हमारा, या इसके बाद ये एक्टिव हो जाएगा और हमको शांत करेगा। कैसे, आओ देखते हैं। अलर्टनेस ठीक है, सो रहे हैं ना, मतलब नहीं, ठीक है, हो रहा है। हार्ट रेट नॉर्मल हो जाएगी, ब्रीदिंग रेट नॉर्मल है, कार्डियक एंड स्केलेटल मसल में डिक्रीज कर गया है, गट फ्लो, खाना पचाना है, खूब सारा खून जाएगा वहां पर, क्यूटेनियस ब्लड फ्लो, हमारे यहाँ पे स्किन के नीचे खून खूब सारा जाएगा, खून की अब शुगर की जरूरत ही नहीं, आराम फरमा रहे हैं, है ना, आराम करना, ब्लड शुगर लेवल डिक्रीज कर जाएगा, टेम्परेचर डिक्रीज कर जाएगा, गट अपना काम करना, गट यानी कि आंतें और पेट अपना काम करना शुरू कर देंगी, ब्लैडर की कॉन्ट्रैक्ट, अब ब्लैडर आराम से श्रिंक कर सकता है, सेलिवेशन, मुंह में थूक आराम से आएगा, लैक्रिन, लैक्राइमेशन, आंसू आएंगे आराम से, और डाइजेशन हमारा इंक्रीज कर जाता है। तो बात समझ में आ रही है ना आप? देखो यही सब तो बीमारी है, इसमें आज के टॉपिक में ज्यादातर क्या रहेगा हमारे पास, इसका रहने वाला है increase heart rate. Heart rate increase का सीधा सीधा असर है बीपी से, ब्लड ब्लड प्रेशर से। तो आज का जो हम पढ़ेंगे ना ज्यादातर बीपी मेंटेन, बीपी मेंटेन, बाद बाकी चीजों में इस्तेमाल होता है, लेकिन सबसे ज्यादा फोकस रहेगा आज बीपी के लिए। किसके रहने वाला है? ब्लड प्रेशर के लिए। तो ठीक है, अगर हमें ये समझ में आता है कि हमारी बॉडी के नर्वस सिस्टम में ये वाला नर्वस सिस्टम ये सारे काम करता है, अगर कोई बीमार है तो हम इस नर्वस सिस्टम को दवाइयों से एक्टिवेट कर देंगे, हार्ट रेट बढ़वा लेंगे, सांस, सांस की रेट बढ़वा लेंगे, सांस नहीं ले पा रहा है दवाई देंगे, सांस तेज तेज लेने लगेगा, ठीक है ना। जो ब्लड शुगर, शुगर लेवल गिरा हुआ है उसको बढ़वा लेंगे, या ये वाली दवाई दे देंगे जो इसको, इसको एक्टिवेट करेगा, ब्लड शुगर लेवल डिक्रीज कर देगा। सिंपल है ना, बात समझ में आ गई। हमारी बॉडी में जो काम नेचुरली होती है उसको हम लोग दवाइयों से करवा रहे हैं, बस। क्लियर। चलें आगे। इसका फुल फॉर्म लिखा हुआ है sympathetic autonomic nervous system, parasympathetic autonomic nervous system. Clear है? चलें नेक्स्ट स्लाइड आ जाओ।
सिंपैथोमिमेटिक एजेंट, अब देखो मिमेटिक, मैं शुरुआत में बता रहा था, मिमेटिक मतलब मिमिक्री करना, किसी की नकल करना। ऐसी ड्रग्स जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की नकल करेंगे और उसको एक्टिवेट करवाएंगे। ऐसे एजेंट्स यानी कि जो केमिकल सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट करते हैं हमारी बॉडी में नेचुरली, ये ड्रग भी उन्हीं केमिकल की तरह काम करेंगे और उनको एक्टिवेट करवा देंगे। आओ देखें क्या बोल रहा है। Sympathomimetic drugs are compound which mimic, जो कि मिमिक्री करता है, नकल करता है, the effect of, अब ये एक term effect of endogenous agonist, ये टर्म क्या है? एंडो, एंडो मतलब नेचुरल, नेचुरली जो हमारी बॉडी के अंदर मिल रहे हैं। एगोनिस्ट जो फेवर करते हैं, जो सपोर्ट करते हैं। एगोनिस्ट मतलब जो सपोर्ट करें। एंडोजेनस मतलब जो हमारी बॉडी में नेचुरली हमारी बॉडी के अंदर बनते हैं, of the sympathetic nervous system. ठीक है, क्या कह रहा है? Sympathomimetic drugs are the compound, ये वो कंपाउंड है विच मिमिक, जो नकल करते हैं इफेक्ट, किसके इफेक्ट के? Endogenous agonist. क्या है ये एंडोजेनस एगोनिस्ट? फिर बोल दिया सर आपने एंडोजेनस एगोनिस्ट। एक्चुअल में एंडोजेनस एगोनिस्ट, एगोनिस्ट मतलब ऐसे केमिकल जो सपोर्ट करते हैं किसको? सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट करवाएंगे। आओ देखें, the primary main, primary मतलब मेन, खास endogenous agonist of the sympathetic nervous system, यानी कि जो इस सिस्टम को एक्टिवेट कराएंगे, यानी कि ऐसे केमिकल जो इस सिस्टम को एक्टिवेट कराएंगे, are catecholamines, catecholamines that is epinephrine, इसी को प्यार से एड्रेनालिन भी कहते हैं हम लोग। क्लियर है? पढ़ चुके हैं इसके बारे में पहले। Norepinephrine, noradrenaline and dopamine. Dopamine के बारे में बहुत पढ़ा है ना, प्यार का केमिकल, ठीक है। Which function as both neurotransmitter and hormone, ये न्यूरोट्रांसमीटर और हार्मोन दोनों की तरह एक्ट करते हैं। फिलहाल हार्मोन्स के तरह ये क्या काम करते हैं हमें उसे अभी जानने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो अभी हमारे कोर्स में नहीं है। हम समझेंगे कि ये न्यूरोट्रांसमीटर की तरह कैसे कैसे एक्ट करते हैं और क्या फंक्शन करते हैं और क्या क्या फंक्शन क्या करते हैं, क्या फंक्शन करते हैं। सिंपैथोमिमेटिक को एक्ट करेंगे ना, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को, ये तीनों मिलकर के सिंपैथेटिक को एक्टिवेट कर देंगे। सिंपैथेटिक को एक्टिवेट करेंगे तो क्या होने वाला है, ये सारे इफेक्ट पैदा हो जाएंगे। क्लियर? ओके। क्या कर रहे हैं, ये जो तीन केमिकल है हमारी बॉडी में, इनको निकाल दो, निकाल दो मतलब बॉडी से अंदर बेवजह निकलवा दो, तो सिंपैथेटिक वाले सारे एक्शन ऑटोमेटिक चालू हो जाएंगे।
बात समझ में आ गई? गुड। आगे देखते हैं अब हम लोग टाइप्स ऑफ सिंपैथोमिमेटिक। टाइप्स की बात करें तो तीन टाइप के हैं। डायरेक्टली एक्टिंग, ठीक है ना। एक्चुअली है क्या, ये जो तीन केमिकल बताएं ये अल्फा और बीटा रिसेप्टर पाए जाते हैं हमारे ब्लड वेसल्स में और कुछ मसल्स वगैरह में होते हैं। वहां पर जैसे ही इन रिसेप्टर्स के ऊपर ये केमिकल्स निकलते हैं वैसे ही हमारा ये केमिकल्स आके टच करेंगे, ये रिसेप्टर जैसे इन केमिकल्स को लेते हैं वैसे ही क्या होता है, सिंपैथेटिक एक्शन स्टार्ट हो जाता है। तो कुछ दवाइयां तो डायरेक्ट <coughs> इनको एक्टिवेट कर देंगी, इनको वो डायरेक्ट काम करती हैं। कुछ इनडायरेक्टली काम करती हैं। वो क्या करेंगी भाई कि हम रिसेप्टर्स को तो एक्टिवेट नहीं कर सकते, तो वो क्या करेंगे, act by providing more norepinephrine to act on alpha and beta receptor. वो इनडायरेक्टली क्या करेंगे, norepinephrine को बढ़ाएंगे, भैया तो आ जा और आओ, norepinephrine और आओ और जाओ अल्फा बीटा के ऊपर जाके काम करो। अल्फा बीटा पे काम करोगे तो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होगा और जो मैं करना चाहता हूं मेरा काम हो जाएगा। क्लियर है? और तीसरी कैटेगरी है mixed acting, act by both mechanism, direct और इनडायरेक्ट। क्लियर है? क्लियर हो गई सारी बातें? Okay, now come to classification. बहुत ही अच्छा प्यारा सा क्लासिफिकेशन मैंने यहां देने की कोशिश की है, देखते हैं अगर आप लोगों को समझ में आ जाएगा तो बहुत प्यारा। आओ, classification of sympatho, sympathomimetic term clear होगा ना, सिंपैथोमिमेटिक सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की मिमिक्री करने वाले। केमिकल क्लासिफिकेशन, कैचिकोल माइंस और नॉन कैचिकोल माइंस। कैचिकोल माइंस में क्या रहेगा, जिसके अंदर कैचिकॉल न्यूक्लियस रहता है, यानी कि एक साथ दो OH रहेंगे, और नॉन कैचिकॉल माइन में क्या हो जाएगा, जिसमें एक OH रहेगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से मेरे पास केमिकली क्लासिफाई कर सकता हूं। दूसरा कर सकता हूं based on mechanism of action, आई कर ही चुके हैं उसको हम, डायरेक्टली एक्टिंग, इनडायरेक्टली एक्टिंग और मिक्स्ड एक्टिंग। क्लियर है? आओ देख लें थोड़ा सा इसको क्या कह रहा है। डायरेक्टली एक्टिंग में दो आते हैं, कैचिकोल माइन और नॉन कैटिकोल माइंस। कैटिकोल माइन में क्या कह रहा है, डाईहाइड्रोक्सी बेंजीन, डाईहाइड्रोक्सी बेंजीन, एक हाइड्रोक्सी दूसरा हाइड्रोक्सी और ये रहा बेंजीन, हैविंग OH, OH को बोला जाता है हाइड्रोक्सिल ग्रुप, एट एडजेसेंट आजू बाजू third and fourth position, third and fourth position पे क्या होंगे, ये आजू बाजू रहेंगे, एडजेसेंट मतलब आजू बाजू, ठीक है। नॉन कैचिकॉल में क्या है, which do not possess OH group at both adjacent position, यानी कि आजू बाजू नहीं होंगे, ठीक है, थर्ड और फोर्थ पे या फिफ्थ पर ये नहीं पाया जाएगा, ठीक है, of benzene but only at one position, बस केवल इसी एक पे मिलेगा, थर्ड पे, फोर्थ पे या फिफ्थ पे। क्लियर हो गया? केमिकली ये डिफरेंस हमें देखने को मिल गया। अब एग्जाम्पल तो भैया याद करना तुम्हारा काम है, मैं बता देता हूं। Endogenous adrenaline, non adrenaline and dopamine, ठीक है ना। सिंथेटिक में आ जाए तो dobutamine, isoprenaline, ethyl noradrenaline, prenalterol, isoetharine.
इनडायरेक्टली एक्टिंग की बात करें तो एम्फेटामिन, टायरामाइन। मिक्स्ड की बात करें तो ephedrine, मेटा, मेटार एमिनॉल, dopamine और मेफा, आ, क्या ये मेफेंटिरमाइन, मेफेंटिरमाइन, ठीक है ना। तो ये थोड़े से नेमिंग है जो तुम लोगों को याद करने पड़ेंगे। क्लियर है? क्लासिफिकेशन क्लियर हो गया, केमिकल बेस और फंक्शन बेस, है ना। मैकेनिज्म बेस्ड हमने पढ़ा और इसको कैसे पढ़ा हमने, क्लासिफिकेशन किया हमने केमिकल बेस पे। क्लियर है? तो I think, उम्मीद कर रहा हूं सिंपैथेटिक क्या है ये सिंपैथोमिमेटिक जो हमारी आज की हेडिंग है अच्छे से क्लियर हो गई होगी, ठीक है ना। तो आज हम लोग सिंपैथेटिक में चलते हैं आगे, देखते हैं, अपना स्टार्ट करते हैं। तो नाउ पहली ड्रग क्या है या पहली हेडिंग है drug direct acting sympathomimetic agent. ऐसे एजेंट जो डायरेक्टली काम करेंगे, डायरेक्ट जाकर के अल्फा बीटा पे एक्ट करते हैं। सबसे पहले उसमें आता है norepinephrine, इसके ऊपर स्टार लगा हुआ है। स्टार का मतलब पता है क्या होता है? स्टार का मतलब इसका केमिकल स्ट्रक्चर एंड नेम अपने कोर्स में है। आओ देखें, norepinephrine also called noradrenaline, also called noradrenaline, both a hormone, ठीक है ना, is a both. Noradrenaline जो है is a both, ये बोथ दोनों हैं, दोनों क्या, एक हार्मोन जो कि प्रोड्यूस किया जाता है एड्रिनल ग्लैंड से, एंड आ न्यूरोट्रांसमीटर, एक न्यूरोट्रांसमीटर भी है जो एक नर्व से दूसरे नर्व में सिग्नल भेजने के काम में आता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर। अ केमिकल मैसेंजर, एक केमिकल मैसेंजर भी हो गया, केमिकली मैसेज लेके जा रहा है, which transmit signals across nerve ending. Nerve तो ध्यान होगा ना ये न्यूक्लियस वाला, हाँ ठीक, याद आ गया, गुड है ना। नर्व एंडिंग यहां से भेजता है इन द बॉडी। तो ये एक तरह क्या है, न्यूरोट्रांसमीटर भी है, केमिकल मैसेंजर भी है और हार्मोन भी है। फिलहाल यहां पर हम इसका एज ए न्यूरोट्रांसमीटर और केमिकल मैसेंजर क्या काम करता है वो समझेंगे। अब बात करें इसके बारे में, अब केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर। तो वो देखो जरा, केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर क्या कह रहा है। ओके, मैंने क्या बताया था, या तो आगे से पकड़ लो, आगे से दिक्कत आती है हमेशा पहले क्या पकड़ो, पेरेंट चेन पकड़ो। मेन क्या है, benzene one two diol, benzene one two diol. तो ये रहा बेंजीन, ये रहा वन, ये रहा टू, <coughs> वन टू डायोल हो गया, थ्री हो गया और ये फोर हो गया। फोर पे क्या लगा हुआ है, वन टू, फोर पे दो कार्बन और लगे हुए हैं, तो फोर पर टू पर क्या लगा हुआ है, अमीनो, वन पे क्या लगा हुआ है, हाइड्रोक्सिल, और एक दो इथाइल।
फोर पर, ठीक है ना, जो ब्रांच के अंदर ब्रांच होगी उसको ब्रैकेट में बंद कर लेते हैं। उम्मीद कर रहा हूं ये बात समझ में आ चुकी होगी अब तक। फिर से बताता हूं, फोर पर ब्रैकेट बंद, फोर के अंदर ब्रांच लगी वन और ये टू, दो कार्बन की चेन है, ठीक है। दूसरे पे लगा है क्या, अमीनो, और पहले पे क्या लगा है, हाइड्रोक्सी, और कंबाइंड क्या है, इथाइल, ठीक है ना। नाम के बीच में गैपिंग नहीं होती है इसलिए चिपका के रखा हुआ है। Then benzene one two diol one two diol, clear, simple सा नाम, बस यही तो पकड़ना है इसमें, बाद बाकी तो हलवा है। आओ देखें, हम्म, चलो नाउ यूजेस, यूजेस की बात करें अगर हम लोग तो all functions that sympathetic nerve do, ये वो सारे काम करता है जो सिंपैथेटिक नर्व को करना चाहिए, ऑब्वियसली बात है, उसी को उकसाने के लिए तो बनाया हमने। Specially use to increase blood pressure, देखा मैंने कहा था ना बीपी के लिए खास काम आएगा। इन एक्यूट हाइपोटेंसिव, हाइपोटेंसिव मतलब और एक्यूट मतलब बहुत ज्यादा जब बीपी हाइपोटेंसिव, बीपी गिर गया, अराइजिंग, अच्छा बहुत ज्यादा बीपी कब गिर जाता है, ड्यू टू ट्रॉमा, कई बार क्या सदमा लगा, एकदम शॉक लगा, देखा ना बंदा बेहोश हो जाता है एकदम, किसी की मौत की खबर सुनता है या कुछ और सुनता है तो सदमा लगता है, सदमे से एकदम बीपी गिर जाता है, एकदम से बीपी गिरा वो गिर पड़ा, ठीक है ना। उस केस में हम लोग इसका इस्तेमाल करेंगे, <coughs> बीपी बढ़ाएगा वो। दूसरा क्या है, दूसरा काम क्या है इसका, central vasomotor, increase BP in acute hypotensive state arising. अच्छा ये एक्यूट हाइपोटेंसिव स्टेट यानी कि ये बहुत ज्यादा लो बीपी कब कब आता है, सदमा लग जाए या, ठीक है, सेंट्रल वैसोमोटर <coughs> जो कि एक पार्ट ऑफ मेडुला ऑब्लांगेटा है। मेडुला ऑब्लांगेटा एक ब्रेन का पार्ट है, दिमाग के अंदर पाया जाता है, जो हमारे बीपी को रेगुलेट कर रहा है, कम करता है ज्यादा करता है। अगर ये वाला पार्ट जो रेगुलेट कर रहा है, बड़ा मेंटेन करके रखता है, अगर ये पार्ट ही डिप्रेस हो गया, काम करना बंद कर रहा है, ठीक है, तो बीपी मेरा क्या कर जाएगा, बहुत ज्यादा गिर जाएगा। उस केस में भी मैं इस ड्रग का इस्तेमाल करूंगा, ठीक है ना। एंड हेमरेज, कई बार चोट चपेट लग जाती है, शरीर के अंदर खून बहता रहता है, कोई नस फट गई है, कुछ हो गया, उसकी जब खून शरीर के अंदर बह रहा है तो बीपी क्या हो जाता है, लो हो जाएगा, हार्ट उतना प्रेशर नहीं बना पाता है, ठीक है ना। तो इन सब केसों मतलब ओवरऑल सिचुएशन क्या है, देखो सिंपल सी बात, यूज बता दूं मैं अगर इसका, एक सिंपैथेटिक नर्व के सारे काम करेगा, दूसरा इंक्रीज द बीपी। अब वो बीपी लो क्यों हुआ है, उसके तीन कारण थे, याद कर पाओगे तो एग्जाम में अच्छे नंबर मिलेंगे, वरना दो तो यूज हो गए ना, सिंपैथेटिक नर्व और इंक्रीज इन बीपी, खेल खत्म। ये दो ही चलेंगे इस पूरे चैप्टर में, ध्यान रखना। अगर भू-, जिनको भूलने की ज्यादा आदत है तो वो ये दो चीजें याद रख लें, सिंपैथेटिक नर्व को एक्टिवेट करते हैं, वो सारे फंक्शन उसके याद कर लें, वो फंक्शन लिख सकते हैं, और बीपी तो अपना है ही मेन। बात समझ में आ गई, क्लियर है। अब बच्चों देखो, स्टेबिलिटी एंड स्टोरेज कंडीशन, ये मैंने चेक किया, सभी ड्रग्स की सेम है। तुम लोग चाहो तो नेट पे चेक कर सकते हो, ठीक है ना। और ऐसा नहीं कि किसी बुक से है ये, चेक करने का सबसे अच्छा तरीका होता है आ, इसका ड्रग का नाम डालो, उसका ना ब्रांड नाम डालो, ठीक है ना, वो तुम्हारा खुल के आ जाएगा। उसका तुम रैपर देखो, रैपर पे स्टोरेज कंडीशन लिखी रहती है, वही लिखनी होती है। तो इस पूरे लेक्चर में ये पूरा जो स्टोरेज कंडीशन है मैंने कॉपी पेस्ट मारा हुआ है। क्यों? क्योंकि इस पूरे में सब में सेम है, कुछ भी अंतर नहीं है, सबकी वही room temperature store should be below 25 degree centigrade. जिनको 25 डिग्री नहीं लिखने में दिक्कत है वो सीधा लिखो store should be stored at, should be stored at room temperature, ये लिख दो रूम टेम्परेचर। रूम टेम्परेचर कितना होता है? 25 डिग्री का होता है, खेल खत्म। सूखी जगह रखो, गीला मत करो, मॉइस्चर अब्जॉर्ब कर लेते हैं। फ्रीज मत करो, बेकार हो जाएगी दवा। लाइट लाइट मत रखो, लाइट की रोशनी जब डायरेक्ट पड़ती है सनलाइट की तो कई बार केमिकल्स ब्रेक डाउन कर जाते हैं। सिंपल है। तो स्टेबिलिटी स्टोरेज कॉपी पेस्ट है पूरे में, ठीक है। फॉर्मुलेशन, इंजेक्शन, ये इंजेक्शन सॉल्यूशन बनाया जाता है जो इंजेक्शन के रूप में दिया जाता है। ब्रांड नेम की बात करें तो नॉर्पिनल्थ, नॉर्थिक्स एंड नॉर्बिट, ये तीन ब्रांड नेम है। और भी ब्रांड नेम है, अगर ये किसी को वर्डिंग टफ लगती है या पहले किसी लेक्चर में मेरे ब्रांड नेम टफ लगे हैं तो नेट पे जाएं, गूगल पे जाएं, नाम डालें। क्या नाम डालेंगे, क्या थी हमारी हेडिंग, norepinephrine ब्रांड नेम्स डालोगे, बहुत सारे ब्रांड निकल के आ जाएंगे, जो सिंपल लगे वो तुम लिख सकते हो, अदरवाइज इनको लिखो। मैंने कोशिश यही की है कि सारी लैंग्वेज सिंपल सिंपल और इजी से इजी हो जाए। बाद बाकी तो डिस्क्रिप्शन में नोट्स मिल ही रहे हैं तुमको। ओके गुड, नोट्स सबको मिल रहे हैं ना, कमेंट कर देना। ओके आगे चलते हैं। नेक्स्ट आ गया epinephrine. epinephrine क्या चीज है? Also known as adrenaline. वो क्या था? Nor adrenaline. Epinephrine को हम लोग एक और नाम से किसे जानते हैं? Adrenaline is a hormone and medication. एक दवा भी है और हार्मोन भी है, ठीक है, लिखने के लिए है, जनरल इंट्रो में लिख सकते हो। It involve in regulating visceral function. Visceral का मतलब क्या होता है? आंतरिक अंग, हमारे अंदर के जो अंग है भैया, वही तो देखिए हमने अभी पैरासिम्पैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक क्या कर रहे हैं, हमारे इंटरनल ऑर्गन को कम ज्यादा करते रहते हैं, ठीक है। तो it involve in regulating visceral आंतरिक फंक्शन। एग्जाम्पल रेस्पिरेशन, एक रेस्पिरेशन दे दिया, ग्लैंड्स दे दो, कुछ भी दे दो, चॉइस है तुम्हारी, है ना, आप तो मालिक हो गए, सब जानते हो तुम। Adrenaline is normally produced both by the, adrenaline कहां बनाता है? Adrenal gland and by small number of neurons in the medulla oblongata, brain. ये कुछ तो ब्रेन के अंदर बन रहा है हमारा, अच्छी बात। एड्रिनल ग्लैंड ये कहां पाई जाती हैं? दो राजमा पाई जाती हैं हमारी बॉडी के अंदर। <laughs> राजमा, किडनी, भूल गए, याद है। इनके ऊपरी क्या होती हैं? इस टाइप से एड्रिनल ग्लैंड्स होती हैं, है ना। ये क्या है?
इन किडनीज के ऊपर एड्रिनल ग्लैंड पाई जाती हैं जो इसको रिलीज करती हैं। Okay, it plays an important role, it plays an important role in fight और फ्लाइट रिस्पॉन्स। डर, जब डर लगेगा तो ये बहुत सबसे पहले निकल के बाहर आएगा, सब कुछ हार्ट बीट तेज करेगा, ब्लड फ्लो बढ़ा देगा कि कोई खतरा आने वाला है, ठीक है। By increasing blood flow to muscles, हमारी मांसपेशियों मांसपेशियों खून बढ़ा देगा। Output of the heart by acting on the SA node, क्या किसी को पता है एसए नोड याद है, भूल गए। साइनोएट्रियल नोड जो हमारी हार्ट के अंदर एक जगह होती है जो हार्ट बीट क्रिएट करती है, इसके ऊपर काम करेगा तो हार्ट बीट जल्दी जल्दी क्रिएट होगी, तो जल्दी जल्दी पंप होगा, बट जो ब्लड है पूरी बॉडी में फटाफट सर्कुलेट होगा ना एकदम से। प्यूपिल डायलेशन, पुतलियाँ फैल जाती हैं, देखा ना जब डर लगता है तो आँखें फैल जाती हैं, आँखें नहीं फैलती, आंख के अंदर जो पुतलियाँ होती हैं गोल गोल वो फैल जाती हैं। Pupil dilation response and blood sugar level, इसको भी इंक्रीज कर देगा ये, बढ़िया। It work by binding to alpha and beta receptor, ये तो हम पढ़ ही चुके हैं, अल्फा बीटा रिसेप्टर पे काम करते हैं। अच्छा, अल्फा बीटा भी बहुत टाइप के होते हैं, अल्फा वन अल्फा टू वो बियॉन्ड द कोर्स है, ठीक है ना, कोई डिटेल में जाना चाह जाता है तो जाके चेक कर सकता है, फिलहाल अपने कोर्स में इतना ही है, ठीक है ना। It is found in many animals and some single celled organism, ठीक है, बहुत सारे एनिमल्स में और सिंगल सेल्ड एनिमल ऑर्गेनिज्म में ये पाए जाते हैं। बढ़िया, आगे देखें केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर। देखो इसके ऊपर स्टार तो नहीं है तो इसका केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर की जरूरत नहीं है, बट हम करेंगे, हम समझेंगे, है ना, हम करेंगे और समझेंगे जिससे कि और जो नेमिंग करते हैं उसको करने में समझने में हमको आसानी हो, ठीक है। फिर से पकड़ो parent, benzene one two diol, benzene one two diol, तो वन टू थ्री फोर, फोर पे क्या लगा हुआ है, वन पे हाइड्रोक्सी है और टू पे मिथाइल अमीन। देखो यहाँ पे ये खाली है ना, यानी कि सी एच थ्री, इस सी एच थ्री की वजह से क्या आया, मिथाइल, और ये अमीनो, ये क्या हो गया, मिथाइल अमीनो, एंड वन टू क्या हो गया, इथाइल। क्लियर है? तो ये नाम पड़ गया इसका। फोर पे वन हाइड्रोक्सी, देखो ये कॉमन स्ट्रक्चर है, पकड़ लो, ठीक है ना, कैचिकॉल माइन, कैटिकॉल माइन याद है स्टार्टिंग में किया था। तो फोर पर one hydroxy two methyl amino ethyl benzene one two diol. Clear है? यूजेस तो भैया सिंपल है, it is used in emergencies to treat, मत लिखो ये लाइन, यूज क्या याद रखना है, to treat serious allergic reactions, जो खतरनाक तरह के एलर्जी रिएक्शंस होते हैं ना उनमें काम करता है। जैसे कि कई बार कोई कीड़ा काट ले, है ना, इंसेक्ट स्टिंग, स्टिंग मतलब डंग, डंक, डा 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 डंक ऐसे लिखते हैं ना आई थिंक, हाँ ठीक है, थोड़ी हिंदी मेरी कमजोर है। ओके, स्टिंग मतलब डंक, इंसेक्ट का डंक लग जाता है ना, मधुमक्खी काटा, बिच्छू काट दे, बड़ा खतरनाक, या कीड़ा काट ले, चैंटता बुरी तरीके से और बॉडी में रिएक्शन हो जाती है कुछ लोगों को, तब हम इसको देते हैं, ठीक है। या फूड, ड्रग्स और अदर सब्सटेंस, या कई बार कुछ खाने से कुछ लोगों को एलर्जी हो जाती है, या कई बार कोई मेडिसिन खाई और रिएक्ट कर गई है, तो उस केस में क्या होता है, हम इसको देख करके उसको शांत कराते हैं। Epinephrine work quickly to improve breathing, ये ब्रीदिंग बहुत जल्दी इंप्रूव करता है। स्टिमुलेट द हार्ट, हार्ट को फास्ट कर देगा। Raise a dropping blood pressure, जो ड्रॉप हो रहा है, ड्रॉप मतलब गिरना, ब्लड प्रेशर, जो ब्लड प्रेशर ड्रॉप हो रहा है उसको रेज कर देगा, रेज का मतलब उठा देगा, ठीक है ना। एंड रिड्यूस स्वेलिंग, जो स्वेलिंग हो रही है चेहरे वगैरह पे कीड़े काटने की वजह से, वो पिचक जाती है। क्लियर है? लिप्स एंड थ्रोट, मजा आ रहा है, मजेदार चीज है भाई, आओ <laughs> चलो आ जाओ इधर पे। आ, हाँ, stability and storage condition, copy paste पहले वाला, ओके। फॉर्मुलेशन इंजेक्शन ये भी है, ब्रांड नेम की बात करें तो एपिपेन टू पाक है ना, एड्रेनालिन, एपिनी, एपिनिल्थ और एपिबबास, अब बस एपिबास, ठीक है, क्लियर है। तो ये था हमारे पास सिंपल सा epinephrine, क्लियर है। चलें आगे। ओके, फिनाइल फेरीन, क्या बोलेंगे इसे, फिनाइल, रुक जा रुक जा, तुम क्यों बढ़ रहे हो, फिनाइल फेरीन, ठीक है। इसके ऊपर भी स्टार नहीं है, है ना, इसके ऊपर भी स्टार नहीं है, यानी कि इसका भी केमिकल नेम और स्ट्रक्चर हमारे कोर्स में नहीं है, बट हम पढ़ेंगे। Okay, phenylpherine is primarily used as a decongestant, नाक जो जकड़ जाती है, ठीक है ना, डाल दो खुल जाता है, ठीक है। To dilate the people pupil, sorry not people, pupil, है ना, आंख की पुतलियों को फैलाने के काम में आता है। To increase BP, blood pressure को इंक्रीज करने के काम में आता है। एंड टू रिलीव हेमरॉइड्स, बवासीर, हेमरॉइड्स का मतलब बवासीर, बवासीर हो जाती है, उसमें भी ये क्या करता है, काफी हद तक हेल्प करता है। When taken orally as a decongestant it relieve nasal congestion. अगर हम ओरली खाएं दवा के तौर पे, डीकंजेस्टेंट के तौर पे, तो ये नजल कंजेशन, नाक की जो जकड़न है, नजल कंजेशन, नाक की जकड़न लिख लो हिंदी में, due to cold and hay fever. Hay fever क्या होता है बच्चों? Hay fever actually, hay fever कई बार कुछ लोगों को ना डस्ट से या पॉलन ग्रेन से ना एलर्जी होती है। वो जब एलर्जी लगती है तो आंखें चिलमिलाएंगी, आंसू आएगा और छींकें आएंगी और हल्का सा फीवर आने लगता है, वो फीवर को हे फीवर कहते हैं, ठीक है ना। तो ठीक है, उन सब चीज में काम आता है। It can be taken by mouth या नेजल स्प्रे, नाक में स्प्रे कर सकते हैं, इंजेक्शन दे सकते हैं वीन के अंदर या मसल के अंदर, और अप्लाई टू द स्किन, या डायरेक्ट इसकी क्रीम वगैरह आती है तो स्किन पे हम लोग लगा सकते हैं। क्लियर है? स्ट्रक्चर की बात कर लें, तो फिनॉल, ये रहा फिनॉल, पकड़ रहे हो फिनॉल, ठीक है। तो वन टू और ये थ्री, थ्री पर वन टू, ठीक है ना, वन पर हाइड्रोक्सी है, टू पर, टू पर मिथाइल अमीन, मिथाइल अमीनो और वन टू इथाइल और फिनॉल, यहाँ पर एक ही है कंपाउंड, ठीक है ना। तो किस कैटेगरी में आ गया, नॉन कैटिकोलामाइन, नॉन कैचिकोलामाइन, ठीक है ना। क्लियर है, समझ में आ रही बातें। यूज, अब यूज पहले भी करते वही कर लो, एलर्जी वगैरह में काम आ रहा है। Nasal discomfort caused by cold allergies and hay fever, यानी कि जो नाक की जकड़न होती है किसकी वजह से हो रही है, ठंड की वजह से, कोल्ड की वजह से, एलर्जी की वजह से या हे फीवर की वजह से, उसमें राहत देता है। It also used to relieve, relieve मतलब साइनस कंजेशन। आजकल साइनस मेरे ख्याल जितने लोग देख रहे हो कहेंगे हाँ सर मेरे को भी साइनस है, है ना, मेरे को भी साइनस है, अरे मतलब मेरे को भी सही में साइनस है, मेरे को साइनस है, छींक आती है, जकड़न हो जाती है बुरी तरीके से, ठीक है ना। तो बहुत से लोगों का आजकल साइनस की प्रॉब्लम नॉर्मल है। And pressure, sinus congestion and pressure, sinus का कंजेशन जकड़न है, साइनस की वजह से जो प्रेशर लगता है ना नाक पे, जिनको साइनस है वही समझ सकते हैं इस चीज को। It is use in hypotension, hypotension मतलब लो बीपी, जिनको नहीं पता लिख लो, हाइपोटेंशन लो बीपी लिख लो, कॉपी पे नोट कर लो। ड्यूरिंग स्पाइनल एनेस्थीसिया है क्या एक्चुअली स्पाइनल, जब हम लोग स्पाइनल कॉर्ड में डायरेक्ट डाल के एनेस्थीसिया देते हैं कई बार, ठीक है ना, उस केस में बीपी कई बार क्या होता है पेशेंट का ऑपरेशन के टाइम पे लो हो जाता है, तो हम लोग इस मेडिसिन को देकर उसके बीपी को मेंटेन करते हैं। क्लियर है। गिव सिम्टोमेटिक, लक्षणिक रिलीफ, लक्षणों से रिलीफ देगा पर जो उसकी जड़ है उसको खत्म नहीं करता है। किसके लक्षणों से रिलीफ करता है? एक्सटर्नल एंड इंटरनल हेमरॉइड्स। बवासीर हो गई है, बाहरी एक अंदरी दो टाइप की होती है, जिनको हुआ है वो समझ सकते हैं, जिनको नहीं हुआ वो लोग नहीं समझ सकते हैं। तो उनके लक्षण, लक्षण इन द सेंस दर्द वगैरह है या कुछ और दिक्कतें हैं, उससे रिलीफ मिल जाएगा, लेकिन कहो बवासीर को खत्म कर दे ऐसा नहीं है। Stability, storage condition copy paste है, कॉपी पेस्ट समझ रहे हो, वही सारी चीज सेम चीजें हैं। फॉर्मुलेशन, टैबलेट, कैप्सूल, सॉल्यूशन और ग्रैन्यूल सबकी फॉर्म में आता है ये। ब्रांड नेम की बात करें तो बायोफेन, नियोसिनफिराइन और सुफेड्रिन पीई। क्लियर है? चलें आगे, चलें, ओके। dopamine स्टार वाला, इसका केमिकल नेम और स्ट्रक्चर अपने कोर्स में है। आओ देखें dopamine के बारे में कुछ बातें जान लें, इंपॉर्टेंट है, पहले ही पढ़ चुके हैं ना, प्यार वाला केमिकल, भूख प्यास सब खत्म कर देता है। अच्छा, it is an organic chemical, ठीक है, जनरल बातें लिख सकते हो, the of the catecholamine family का है एंड, uh, फिनिथाइल अमाइन फैमिली का है, ठीक है ना। फिनिथाइल अमाइन और कैचिकोलामाइन दोनों को बिलोंग करता है ये। Dopamine constitute 80% of the catecholamine content in the brain. देखा, 80% जो कैटेकोलामाइन हमारे ब्रेन में है वो कौन है? dopamine है। वेरी इंपॉर्टेंट है ना, हमको खुशियां देता है ये केमिकल।
Dopamine is also synthesized in plant and most animal. Plant भी खुशी ले रहे हैं, <laughs> प्लांट के अंदर भी हो रहा है ये। प्लांट के अंदर क्या काम करता है उसके अंदर, होमवर्क है तुम लोग चेक करना क्या होता है, है ना, अपने कोर्स में नहीं है लेकिन चेक करना प्लांट के अंदर dopamine का क्या काम है। और कई सारे और एनिमल्स हैं उनके अंदर भी dopamine बनता है। इन द ब्रेन, ब्रेन के अंदर dopamine फंक्शन एज न्यूरोट्रांसमीटर। जाहिर सी बात है ब्रेन में क्या काम है, केमिकल न्यूरोट्रांसमीटर सिग्नल पास करने के तो काम में आएगा। अ केमिकल न्यूरोट्रांसमीटर उसके बारे में बता रहा है। A chemical release by neuron, जो हमारे न्यूरॉन्स होते हैं ना, नर्व सेल्स होते हैं, उनके द्वारा रिलीज किया जाता है, ठीक है, टू सेंड सिग्नल। न्यूरोट्रांसमीटर क्या होते हैं, देखो यहाँ डेफिनेशन में दे दी मैंने। A chemical release by neuron, एक ऐसा केमिकल जो न्यूरॉन छोड़ता है, रिलीज मतलब निकालेगा अपने अंदर से। कौन निकाल रहा है? न्यूरॉन। न्यूरॉन तो पता है कि अब भी नहीं पता न्यूरॉन, शर्म कर लो, नहीं पता है तो। गुड, आवाज आ रही है सर, हमको पता है, गुड, सुन लिया मैंने। Neuron to send signal to other nerve cells, एक नर्व सेल से दूसरे नर्व सेल में भेजने के लिए जो केमिकल का इस्तेमाल होता है, साइनेप्स से पढ़ाया था मैंने, ठीक है ना, उसी के थ्रू केमिकल्स एक दूसरे से क्या करते हैं, सिग्नल भेजते हैं। Neurotransmitters are synthesized in specific region of the brain. Brain के कुछ खास हिस्सों में ही, स्पेसिफिक रीजन कहाँ पैदा होते हैं, कहाँ बनते हैं, कुछ खास रीजन में ही बनते हैं, but affect many region systematically. बनते वहां पर हैं लेकिन जा करके पूरी बॉडी में बहुत सारी जगहों पे सिस्टमेटिकली एक क्रम है इनका अफेक्ट करने का, ये नहीं कि इसको कम कर दिया इसको ज्यादा कर दिया, ठीक है। तो ये सब एक तरह के जनरल बातें हैं, क्वेश्चन आता है तो ये सब लिख सकते हो, नहीं लिखना चाहते हो सीधा केमिकल नेम और स्ट्रक्चर पे आ जाओ, वहां से लिखना स्टार्ट कर दो। आओ, there are many function of dopamine in brain, one of which is motivative. हमको खुशियां देता है ये, प्यार का केमिकल है ना। तो dopamine खाओ, मोटिवेट हो जाओ, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। dopamine की गोलियां मार्केट में अवेलेबल हो जाओ, dopamine खा खा के हम मोटिवेट हो गए, अब बताओ क्या करना है, क्यों? <laughs> dopamine खाओ, मोटिवेट हो जाओ, है। चलो आगे आते हैं। The anticipation of most types of rewards. Anticipation, देखो क्या हो रहा है, हंसी मेरे को ज़्यादा आ रही है आज। एक्चुअली बीमार था मैं ना, तो बिस्तर पड़ा हुआ था, पक गया था बुरी तरीके से। अब पढ़ाने में तो मेरे को एक अलग ही लेवल का मज़ा आता है। चलो आगे आते हैं। एंटीसिपेशन, एंटीसिपेशन का मतलब होता है कि हम लोग सोच रहे हैं कि अब मेरे को कोई रिवार्ड मिलने वाला है। रिवार्ड मतलब कोई पुरस्कार मिलने वाला है, लिख लो हिंदी में, रिवार्ड मतलब खुशी या कोई पुरस्कार। ये सोच सोच कर ही मेरा मन खुश हो रहा है और ये केमिकल निकला जा रहा है दिमाग में और मेरे को खुशी दिए जा रहा है। क्या कर रहा है? Increase the level of dopamine in the brain. इसलिए कहते हैं ना बी पॉजिटिव, बी पॉजिटिव, अच्छा सोचो, अच्छा सोचने dopamine निकलेगा, तुम्हें खुशियां देगा, तुम्हारा लेवल टेम्पो हाई रहेगा, मोटिवेट रहोगे हमेशा, है ना।
ठीक है, प्यार वाला केमिकल मतलब यही नहीं कि हर बार जब प्रपोज किया तभी निकलेगा, जब आप खुश होते हो तब भी निकलता है ये, ठीक है। इसीलिए अपने आप को हमेशा, अगर दुखी हो तो हमेशा वो चीज़ सोचो जो तुम्हारे साथ अच्छी हुई है, तो क्या होगा, dopamine निकलेगा, तुमको नॉर्मल कर देगा और तुम डिप्रेशन से या दुखी वाली चीज़ से बाहर आ जाओगे और क्या करोगे, अपना काम कर पाओगे। एक चीज़ हमेशा याद रखना, दुनिया में ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिसका कोई सोल्यूशन नहीं है, ठीक है ना। जो प्रॉब्लम है <clears throat> उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन पक्का है। प्रॉब्लम के बारे में सोचो कि कैसे ठीक हो सकती है, क्या-क्या तरीके हैं, हमेशा यही करना है। प्रॉब्लम को ठीक करने के तरीके सोचोगे ना, पक्के से तरीका मिल जाता है। कौन निकल कर लेकर आएगा, dopamine. dopamine में भरोसा करो, तुम्हारी बॉडी में है, डिप्रेस नहीं होना है। प्रॉब्लम आए, dopamine को बोलो बाहर निकले, सोल्यूशन दे मेरे को। क्लियर है? ये उन बच्चों के लिए है जो जल्दी डिप्रेस हो जाते हैं। आओ आगे। ओके, तो क्या कह रहा है, एंटिसिपेशन। हम सोच रहे हैं कि मेरे को खुशी मिलने वाली है और ये सोच सोच कर ही dopamine का लेवल ब्रेन में बढ़ गया है और हम लोग मोटिवेट हो जाते हैं। Aside from its feel good, aside मतलब इसके अलावा कि ये फील गुड कराता है, dopamine is involve in many body function, वो कई सारे बॉडी फंक्शन में भी इन्वॉल्व है। These includes, कौन कौन से फंक्शन है भैया? ब्लड फ्लो करवाता है, डाइजेशन को हेल्थ तेज करता है, हार्ट एंड किडनी फंक्शन में इसका काम है, मेमोरी एंड फोकस में इसका काम है, मूड और इमोशन में इसका काम है, ठीक है, मोटर कंट्रोल, हमारे हाथ पर भी एक्टिविटी है, पेन प्रोसेसिंग, दर्द, खुशी होती है ना, मार दो दो चार कोड़े किसी को दर्द नहीं होता है ना, मर्द को दर्द नहीं होता, सुना है। <laughs> Pancreatic function and insulin regulation, pancreatic हमारी पैंक्रियास है जो, उसके फंक्शन और इंसुलिन रेगुलेशन में काम करता है ये। प्लेजर, खुशियां एंड रिवार्ड सीकिंग बिहेवियर, हमको मिलेगा कुछ सोच करके हम लोग dopamine निकलता है, हम बहुत सारा काम करते हैं। स्लीप एंड स्ट्रेस रिस्पॉन्स, बहुत सारी चीजों में और भी काम करता है ये, ठीक है ना। केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर की बात करें तो अगेन सिंपल है, बेंजीन वन टू डाइऑल। तो इंक बदल लूं जरा मैं, हाँ, तो ये आ गया वन, ये आ गया टू, ये आ गया थ्री, फोर। तो फोर पर वन और टू, टू अमीनो और one two ethyl, two amino ethyl, अच्छा जी, टू अमीनो इथाइल और बेंजीन वन टू डाइऑल। सिंपल नाम, अब तो मेरे ख्याल से नेम करना भी तुम लोग सीख रहे होगे, आसान लगने लगी होगी। चलो जी बढ़िया, ठीक है बच्चे बहुत बढ़िया, बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट आते हैं बच्चों को, दिल खुश हो जाता है। चलो पढ़ते रहो, तुम लोग पढ़ोगे खुशियां मेरे को मिलती हैं। Okay, uses, doctors use prescription dopamine, doctor use करते हैं prescription of dopamine to treat, क्या ट्रीट करने के लिए? लो बीपी। मैंने कहा था ना बीपी तो पूरे में रहेगा, यानी कि यहां पर एक तकिया कलाम हो गया। Drug acting on peripheral nervous system, क्या काम है? सिंपैथोमिमेटिक में, ध्यान रखना, सिंपैथोमिमेटिक में बीपी को हाई करवा रहे हैं, एक रख लो एग्जाम में काम आएगा, <laughs> ठीक है।
To treat poor cardiac output. Poor cardiac मतलब दिल, दिल का आउटपुट कम हो गया है, मतलब दिल का ब्लड निकालना कम हो गया, यानी कि बीपी कम हो गया, सीधी सी बात है। When heart does not pump out enough blood, उतना ब्लड नहीं निकाल पा रहा जितना हमारी बॉडी को जरूरत है। Poor blood flow to vital organs, vital मतलब जो बहुत ज्यादा जरूरी अंग है, लिवर है, किडनी है, वहाँ तक प्रॉपर ब्लड नहीं पहुँच पा रहा है। हर किसी का रीजन तो एक ही है भैया, लो बीपी, बीपी हाई कर दो, ये दोनों फंक्शन अपने आप से हो जाएँगे। क्लियर है बातें? स्टेबिलिटी, स्टोरेज बोलने की जरूरत नहीं है, ठीक है, सेम है। फॉर्मुलेशन इंजेक्शन के रूप में है ये। ब्रांड नेम की बात करें तो इंट्रोपिन, डोपार, डोपाडिक, कार्डिडोप, इंट्रोपिन, ठीक है ना। तो ये ब्रांड नेम है जो तुम लोगों को याद करनी है। क्लियर है? चलें आगे। Okay, terbutaline, it is sold under brand name Bricanyl and Marex या मरेक्स, ठीक है ना। इट इज बीटा टू, मैंने कहा था ना अल्फा बीटा के कई सारे रिसेप्टर होते हैं, बीटा टू तुम लोगों को याद ना रहे तो कोई बात नहीं, बीटा लिख देना। Beta adrenergic receptor agonist, agonist मैंने क्या कहा था, सपोर्ट करने वाला, बीटा रिसेप्टर को सपोर्ट करता है, यानी कि उसको एक्टिवेट कर देगा। Terbutaline comes as an oral tablet, tablet के रूप में आता है, एंड आईवी इंजेक्शन के रूप में भी आता है, ठीक है ना। terbutaline को तुम लोग अभी देखोगे अगर तो खांसी के सिरप में तुम लोगों को बहुत मिलेगा ये खांसी का सिरप, इस समय सीजन भी चल रहा है, चेक करना अगर घरों में तुम्हारे खांसी का सिरप है तुरंत उठाओ उसे, कफ वाली खांसी होनी चाहिए लेकिन ध्यान रखना, जिस किसी घर में सूखी खांसी है किसी को तो उसमें तुमको terbutaline नहीं मिलेगा, ठीक है ना। आओ देखें, Terbutaline oral tablet is use to treat asthma, bronchospasm. Broncho मतलब जो, ब्रोंको मतलब क्या होता है मैंने बताया, <coughs> सॉरी, ये ब्रोंकाई है। ब्रोंकोस्पास्म यहां पर ना ऐठन होने लगती है, स्पास्म का मतलब पता ही है अब तो, ऐठन। तो जो ब्रोंकाई है ना वो ऐठने लगती है, तो थोड़ा सा सुकड़ जैसी जाती है ना, तो सांस वगैरह थोड़ी कम जाती है, ठीक है। ऐसा क्यों होता है अस्थमा या ब्रोंकोस्पास्म? ब्रोंकोस्पास्म में क्यों हो रहा है? Because of bronchitis. देखो बच्चों एक और चीज बता दूं मैं, अब कहीं पे भी अगर एक वर्ड आ जाए आइटिस, ये देखो ये लिखा है आइटिस, आइटिस का मतलब होता है इन्फेक्शन, इन्फ्लामेशन, जहां पे कहीं पे दिक्कत हो गई है, तो ब्रोंकाई का इन्फेक्शन ब्रोंकाइटिस, ठीक है ना। इस तरह जहां कहीं भी आइटिस वर्ड आएगा उसका मतलब क्या हो जाएगा, आइटिस, या इट इज नहीं है आइटिस, ठीक है ना, एक साथ वर्ड है आइटिस, इसका मतलब क्या है, इन्फेक्शन। और एम्फाइसेमा, ये भी हार्ट की प्रॉब्लम है, थोड़ा सा जकड़न, अ, टाइट टाइट सा हो जाता है लंग्स वगैरह, तो दिक्कत करता है ये, ठीक है। तो टर्बुलो-, terbutaline मैंने बताया खांसी की सिरप में मिलेगा, यानी जाहिर सी बात है इसका सीधा सीधा लिंक किससे है, लंग्स से हो जाएगा। केमिकल नेम स्ट्रक्चर स्टार तो है नहीं, लेकिन हम देखेंगे, हम मानेंगे नहीं, हम तो नाम पढ़ेंगे ताकि नेमिंग में अच्छे हो सके। ओके, पेरेंट पे आते हैं, बेंजीन वन थ्री डायोल।
One two three four and five, benzene one three diol. Five पे क्या लगा हुआ है? वन टू, टू पे क्या लगा हुआ है? ये देखो ये क्या है, सी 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 सी, इसको कहते हैं टर्सरी ब्यूटाइल। एक दो तीन चार कार्बन ब्यूटाइल और टर्सरी है तो टू पर क्या लगा हुआ है? टर्सरी ब्यूटाइल अमीनो, और साथ में अमीन भी आ गया है तो टर्सरी ब्यूटाइल अमीनो। वन पे क्या लगा हुआ है? हाइड्रोक्सी और वन टू इथाइल। देखो सबके सेम ही है, करना चाहो तो benzene one two <coughs> one three diol. Clear है? चलें आगे। यूजेस, वीजिंग साउंड, जो सांस लेते हैं ना उसमें तो खर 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 की आवाज आती है तो उसे वीजिंग साउंड कहते हैं। क्लियर है? शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, सांस ना आना, हम कहते हैं यार सांस लेने में दिक्कत आती है, उसे सांस नहीं आ रही है, that is called shortness of breath. मतलब जिंदा है इंसान और सांस लेने की कोशिश कर रहा है लेकिन सांस लेने में दिक्कत हो रही है, उसको हम कहते हैं shortness of breath. Chest tightness caused by asthma, chest जकड़न, टाइटनेस का मतलब यहाँ पे क्या है, लिख लो हिंदी में जकड़न। जो बोलता जा रहा हूं सब लिख नहीं रहा हूं, पॉज करके वीडियो को तुरंत लिख लिया करो। जकड़न, आ, क्या कहते हैं, मैंने वो डिस्क्रिप्शन में नोट्स तो है ही पहले से, डाउनलोड कर लो उसको, फोटोकॉपी निकाल रहे हो उसको तो और अच्छी बात है, प्रिंट आउट निकाल लो, उस पर मार्क करते हुए चलो साथ के साथ, है ना। तो कोशिश क्या करो कि नोट्स की प्रिंट आउट पहले निकाल लो, फिर अपना आराम से लेक्चर देखो, या एक बार लेक्चर देख लिया, नोट्स निकाल लिया, फिर एक बार लेक्चर देख लिया, सड़ाक से क्लियर सारा। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, क्रोनिक मतलब बहुत पुरानी ब्रोंकाइटिस इन्फेक्शन, एम्फाइसेमा मैंने कहा चेस्ट क्या होती है, टाइट टाइट से हो जाती है। स्टेबिलिटी स्टोरेज सेम सेम है। फॉर्मुलेशन की बात करें तो पाउडर और सॉल्यूशन के फॉर्म में है। ब्रांड्स नेम की बात करें तो हो ब्राइकानिल, मैरिक्स एंड ब्रीद एयर, ये तीन नाम है, ब्राइकानिल, मारिक्स और ब्रीद एयर। क्लियर है? चलें आगे। ओके, सातवां क्या, अच्छा सॉरी सिक्स्थ क्या है, salbutamol. ये भी तुमको कहाँ मिलेगा, कफ सिरप में मिल जाएगा, ठीक है ना, चेक कर सकते हो। Salbutamol also known as albuterol, इसका एक और नाम है, and sold under the brand name Ventolin. जो बहुत ही कॉमन ब्रांड है इसका वो क्या है, वेंटोलिन। और भी बहुत सारे हैं, वेंटोलिन बड़ा कॉमन सा इसका नाम है, मार्केट में मिल जाएगा। It open up the medium and large airways in the lungs. Lungs का तो तुमको पता होगा, है ना, ये क्या है, एयरवेज, यहां से हवा आई, यहां जा रही है, यहां जा रही है, ये सिकुड़ जाती है लंग्स की एयरवेज, इनको ये क्या कर दे रहा है, खोल दे रहा है। तो it open up, खोल देता है मीडियम जो छोटे हैं और लार्ज बड़े बड़े एयरवेज हैं लंग्स के, उनको थोड़ा सा और ओपन करेगा ताकि सांस लेना और ज्यादा आसान हो सके। It is a short acting beta two adrenergic receptor. Short acting थोड़ी देर के लिए काम करेगा, बीटा टू का रिसेप्टर है, agonist which work by causing relaxation of airways smooth muscles. जो हवा के आने जाने के लिए स्मूथ मसल्स होती है उनको रिलैक्स कर देगा। तुम रिलैक्स रहो, हवा को आने जाने दो, टाइट मत हो जाओ, सुकड़ो नहीं, इंसान को दिक्कत हो रही है, ठीक है। <laughs> salbutamol क्या कह रहा है, इन मसल से रिलैक्स रहो, रिलैक्स रहो, टाइट सुकड़ने की जरूरत नहीं है। आओ आगे देखें। It is use to treat asthma, asthma ठीक है, including asthma attack, exercise induced bronchoconstriction. कई बार क्या होता है, बहुत हैवी एक्सरसाइज करने से ना सांसें बहुत तेज तेज चलती है, सुकड़न सी आ जाती है, तब भी ये काम में आता है। And chronic obstructive pulmonary disease, pulmonary obstructive यानी कि जो हमारी पल्मोनरी यानी कि लंग्स होता है ना, उसमें ऑब्स्ट्रक्शन आ जाता है, कोई चीज़ मतलब ना कफ वगैरह है, जकड़न वगैरह है, तो क्रोनिक हो गया, बहुत पुराना हो गया है, तो उसे हम सीओपीडी कहते हैं। ऑब्स्ट्रक्टिव मतलब कोई चीज़ की रुकावट, कहाँ रुकावट है, पल्मोनरी लंग्स के अंदर रुकावट है किसी चीज़ की, उसमें काम आता है ये। It may also be use to treat high blood potassium level, जो बीपी का पोटेशियम का लेवल हाई हो जाता है उसमें भी ये काम में आता है। Salbutamol is usually used with inhaler, inhaler होता है ना, विक्स की तरह लेते हैं, उसकी तरह काम में आता है। नेबुलाइजर, बच्चों के मुंह पे जब भाप लगा देते हैं, देखा है डॉक्टर चला देता है गर, वो हवा से जाती रहती है, उसे नेबुलाइजर कहा जाता है। But it also available in pills, pill मतलब दवाइयां, लिक्विड सीरप वगैरह के तौर पे मौजूद है, और इंट्रावीनस यानी कि आईवी इंजेक्शन के तौर पे भी मौजूद है। क्लियर है सब बातें? Onset of action of the inhaled version is typically within, क्या लिख दिया version, okay, onset of action of the inhaled, यहां कर देते हैं, जो दवा हमने इनहेल करी है, onset of action of inhaled medicine is typically within 15 minute and last for 2 to 6 hour. वो तुरंत एक्टिवेट अपना काम करना शुरू कर देती है 15 मिनट के अंदर और लगभग 2 से 6 घंटे तक अपना असर दिखाती रहती है। क्लियर है? केमिकल स्ट्रक्चर और नाम की बात करें अगर हम लोग इसके, तो आओ देख लें क्या बोल रहा है। फिनॉल, मेन स्ट्रक्चर क्या है, फिनॉल, तो पकड़ लेते हैं फिनॉल, ये रहा मेरे पास। अब फिनॉल में ये 1 हो जाएगा तो ये 2 हो जाएगा, ये 3 तो ये 4 हो जाएगा, ठीक है ना। तो 4 पे क्या लगा हुआ है, अगेन 2 पर टर्ट ब्यूटाइल जो पीछे किया हमने, सी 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 और सी, टर्ट ब्यूटाइल अमीनो हो गया। 1 पर कौन है, हाइड्रोक्सी हो गया, और ये 2 1 2 क्या हो गया, इथाइल हो गया। और 2 पे क्या लगा हुआ है, एक ये 1 लगा हुआ है, 2 पर हाइड्रोक्सी मिथाइल, इस 2 पर हाइड्रोक्सी और ये सी लगा हुआ है तो हाइड्रोक्सी सी ओ एच लगा हुआ है तो हाइड्रोक्सी, और ये सी एच के लिए मिथाइल, और ये वाला कंपाउंड क्या है, फिनॉल। क्लियर है बातें, बात समझ में आ रही है? पानी पी लें जरा सा।
ओके, हम्म, ठीक है। यूज की बात करें अगर, एक्यूट एपिसोड्स ऑफ, नहीं पसंद एक्यूट एपिसोड लिखना तो सीधा लिख दो इन ब्रोंकोस्पास्म, इतना वर्ड लिखो केवल, मैं तो बोल रहा हूं। यूज्ड इन ब्रोंकोस्पास्म, ब्रोंकस की जो ऐंठन है उसमें काम आता है। कॉज्ड बाय ब्रोंकियल अस्थमा मत लिखो, मन नहीं है तो कि क्यों पैदा हो रहा है, ब्रोंकोस्पास्म में हम लोग यूज करते हैं, ठीक है, अच्छी बात है। क्रोनिक मत लिखो, ब्रोंकाइटिस लिख दो, ठीक है ना। नोट्स के अंदर भी छटनी कर लो, मेन जो जड़ है उसको लिख लो, वो याद रखो, एग्जाम में नंबर लेके आने हैं। बात समझ में आई ना। ब्रोंकाइटिस लिखोगे, ब्रोंकोस्पास्म लिखोगे तो भी चलेगा, क्योंकि मैं पढ़ा रहा हूं तो मैं इसको पूरा लाइन में लिख रहा हूं। Chronic bronchopulmonary disorder such as COPD, अरे हटाओ इतनी लंबी लाइन मत लिखो, सीधा लिखो in COPD, chronic obstructive pulmonary disorder, ये लिखो केवल, इसमें यूज है, है ना। सिंपल हो गया, इससे आसान क्या है। स्टोरेज स्टेबिलिटी, कॉपी पेस्ट, हलवा। Formulation, tablet solution, aerosol. Aerosol क्या होता है? स्प्रे, जो हम स्प्रे लेते हैं। ब्रांड नेम की बात करें, वेंटोलिन, ए, एरोमाइर, प्रो एयर और प्रोवेंटिल, ये इसके ब्रांड नेम है। क्लियर है ना? सिंपल, डरना नहीं Pharmaceutical chemistry से, उड़ा देंगे यूं करके, है ना। ओके, नेक्स्ट आते हैं सेवन, naphozoline, स्टार है इसके पास, यानी कि इसका केमिकल नेम और स्ट्रक्चर हमारे कोर्स में है। तो आओ देखें, naphozoline इज ए इमा इमिडाजोल, सॉरी इमा नहीं, इमा इमिडाजोल, इमिडाजोल डेरिवेटिव, इमिडाजोल, ठीक है ना, देख रहे हो ना ये इमिडाजोल, ठीक है, derivative and a direct acting, ठीक है, डायरेक्ट एक्टिंग हम पढ़ ही रहे हैं, डायरेक्ट एक्टिंग तो डायरेक्ट एक्टिंग सिंपैथोमिमेटिक अमीन है विद वैसो कंस्ट्रक्टिव, यानी ब्लड वेसल को सुकोड़, कंस्ट्रक्ट, जो हमारी ब्लड वेसल होती है ना कैपिलरीज वगैरह, उनको सुकोड़ेगा, vasoconstrictive activity. It is used as decongestant, obviously बात है, जब सिकोड़ेगा तो इसके अंदर जो चीज भरी हुई है उसको भर के आगे चली जाएंगी तो खुल जाता है रास्ता, ठीक है ना। It act as vasoconstrictor when added to eye, हमारी आंखों में भी कई बार क्या रहता है, जकड़न, वो जो नसें होती है लाल वगैरह हो जाती है ना, उसमें तो ब्लड की फीलिंग वगैरह आती है, तो उसको ब्लड को क्या करेगा, कैपिलरी को पिचकाएगा, ब्लड को आगे पास करवा देता है, जिससे क्या होता है, रेड आई में हमारे रिलीफ आ जाता है। It has a rapid action in reducing swelling, swelling को बहुत जल्दी, जो हमारे सूज जाते हैं बहुत जल्दी कम करता है। When applied to mucous membrane, यानी कि जो म्यूकस मेम्ब्रेन मुंह के अंदर है उस तरफ कोई स्वेलिंग वगैरह है, वहां अप्लाई करते हैं तो बहुत जल्दी उसको ठीक करता है। क्लियर है, नाम देख लें। अब देखो इमिडाजोलिन, तो इमिडाजोल तो ये रहा, ठीक है, one H, one two three four five, और टू पर क्या लगा हुआ है, ये लगा हुआ है मेरे पास नेप्थलीन रिंग, याद आ गई, पहले पढ़ चुके हैं। किस पोजीशन से लगी हुई है, वन से लगी हुई तो वन आइल, और ये सी हो गया तो मिथाइल, ये इतना कंपाउंड कवर हो गया।
समझ में आ रही बातें? बैक करके देखना इसको। फिर फोर फाइव डाइहाइड्रो, यहां पर क्या होती थी, डबल बॉन्ड हुआ करता था, ये ऐसे, वो डबल बॉन्ड हट के अब यहां पर क्या लग गया है, एच और एच, तो ये डाइहाइड्रो और वन पर ये एच है तो इमिडाजोल, ठीक है ना। तो इस तरह से इसकी ये नेमिंग है। क्लियर है? यूज की बात करें, यूज की बात करें, it is used as a decongestant, अभी देखा हमने, नजल डीकंजेस्टेंट, नाक की जकड़न को भी खोल देता है। Act as vasoconstrictor when added eye drop, eye drop में बात करें तो वैसोकंस्ट्रिक्टर, आंख की जो नसें होती हैं उनको भी पिचका करके आंख की लालामी, जो आंख लाल हो जाती है उनको ठीक करता है। It is rapid action in reducing swelling, swelling को ठीक करता है। तो ठीक है, तुमको पूरा <coughs> सॉरी पूरा याद नहीं करना है, तो ऐसे याद रखो, act as decongestant, as vasoconstrictor, reduce swelling, तीन वर्ड याद रख लो, है ना, हो गया हलवा। स्टेबिलिटी स्टोरेज नहीं पढ़ेंगे, हमें याद हो गया अब। Formulation, ophthalmic gel, ophthalmic solution, ophthalmic gel और ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशन। ब्रांड नेम की बात करें तो क्लियरिन, नेफिलेट और प्रीविन या प्राइविन, जो भी पढ़ पाओ। क्लियर है? चलें आगे। गुड। tetrahydrozoline, इसका एक और नाम है टेट्राइजोलिन, ठीक है, tetrahydrozoline. आओ देखें इसमें क्या है। Also known as tetrahydrozoline is a drug used in some over the counter. Over the counter मतलब डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत नहीं है, जाओ मेडिकल स्टोर पर दे देगा ऐसी। आई ड्रॉप में काम आता है, मार्क कर लिया करो आई ड्रॉप, है ना। टेट लास्ट को वाला भी आई ड्रॉप में था, इससे पहले वाला भी, और ये वाला भी क्या आई ड्रॉप में है। नेजल स्प्रे, वो भी नेजल स्प्रे में था, ये भी नेजल स्प्रे में है, ठीक है। Tetra tetryzoline is an alpha agonist है और अल्फा टू रिसेप्टर पे, ठीक है ना। Due to its alpha two agonist it is a vasoconstrictor, ठीक है। ये कैसे एक्ट करता है, तो यानी ध्यान रखो जो अल्फा टू पे एक्ट करेंगे वो क्या होंगे, वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर होंगे, ठीक है। It works by narrowing swollen blood vessel, जो फूले हुए ब्लड वेसल होते हैं उनको नैरो, नैरो की हिंदी लिख लो पतला, तुम क्यों चल रहे हो भाई, okay. It work by narrowing swollen blood vessel, कैसे काम करता है, जो फूले हुए ब्लड वेसल है उनको पिचका देता है ये। In the eye to reduce eye redness, आंखों में लालामी क्यों आती है, अब तुमको ये बात समझ में आ गई होगी कि आंखों की जो खून पहुंचाने वाली नसें होती हैं वो फूल जाती हैं, उनको पिचका देता है और वो लालामी दूर हो जाती है। केमिकल नेम की बात करें तो इमिडाजोल हमको पता ही है, दिस इज इमिडाजोल। ओके, अब यहाँ पर देखो क्या है, नेप्थलीन में हमने पीछे देखा था ना, यहाँ पे ये क्या था, ये और ये इस टाइप से ये थे, यहाँ पर ये दोनों गायब हो गए हैं, तो इसीलिए यहाँ पर क्या आ गया, अब देखो आओ देखते हैं, वन टू थ्री और फोर, ठीक है, तो ये दोनों गायब हो गए हैं तो टू पर ओके, ये आ गया one and this is two. Two के ऊपर ये जो रिंग लगी हुई है one two three four, one two three four, इन सब में क्या हाइड्रोजन है, सैचुरेट है ये, ठीक है ना, डबल बॉन्ड की मौजूदगी नहीं है, तो टेट्राहाइड्रो नेप्थलीन, ये क्या हो गया नेप्थलीन, और वन से जुड़ा हुआ है तो आइल, एंड then four five, ये बताया था मैंने four five one two three four and five, four five, और ये वन के ऊपर क्या है एच है, तो इमिडाजोल। नाम सिंपल है, क्लियर है, चलें आगे। ओके, यूज की बात करें तो यूज तो अभी याद ही हो गया होगा, decongestant and redness in the eye, उससे राहत देता है, आई में इरिटेशन हो तो उससे राहत देता है। इरिटेशन क्यों हो जाती है, स्मोक है, स्विमिंग है, डस्ट है, स्मोक है, आंखों में रेडनेस क्यों आती है, इन सब चीज़ों की वजह से आती है, तो वो तो तुम लोगों को याद हो गया होगा। ओके, स्टेबिलिटी स्टोरेज हम नहीं पढ़ेंगे, हमको आता है। फॉर्मुलेशन ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशन, आंख के सॉल्यूशन में ज़्यादातर इसका इस्तेमाल होता है। ब्रांड नेम की बात करें तो विजाइन एंड विजोलिन, ये दोनों बड़े कॉमन से नाम है, मार्केट में अवेलेबल, अवेलेबल है, चेक कर सकते हो इनको। ओके, तो डायरेक्ट एक्टिंग एजेंट खत्म हो गया हमारे पास, वो आठ थे, ठीक है ना। अब आते हैं इनडायरेक्ट एक्टिंग। इनडायरेक्ट एक्टिंग की बात करें अगर हम लोग, तो यहां सबसे पहले हमारे पास है हाइड्रोक्सी एम्फेटामाइन, ठीक है। क्या है इसका दूसरा नाम, क्या है, फोर हाइड्रोक्सी। एक्चुअली इसका देखें, थोड़ा सा छोटा कर दूं, हाँ दिख रहा होगा आई थिंक, ठीक है। ये देख रहे हो ना, ये हाइड्रोक्सी यहां लगा हुआ है, ठीक है ना। तो है क्या एक्चुअली, ये वन टू थ्री और फोर, तो फोर पर हाइड्रोक्सी लगा हुआ है, तो इसीलिए इसका नाम क्या है, four hydroxy amphetamine four H A, also known as hydroxy amphetamine, hydroxy amphetamine, oxa ox amphetamine, ठीक है, norpholedrine, para hydroxy amphetamine and alpha methyl tyramine is a drug that stimulate sympathetic nervous system. भैया उसी को तो पढ़ रहे हैं, तो उसी को तो स्टिमुलेट करेगा, है ना। ये लाइन तो तुम सब में जोड़ सकते हो, एक ऐसा ड्रग है, जब एग्जाम में लिखोगे कि ये एक ऐसा ड्रग है जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करता है, ये लाइन सब में ऐड कर दो, क्लियर है। <coughs> It is use medicinally in eye drop, देखो फिर ये आई ड्रॉप में आ गया। हाँ, ये इसका इंपॉर्टेंट काम है, ये प्यूपिल को डायलेट करता है। कभी देखा है, कभी मेरे ख्याल जितने बच्चे मेरे को देख रहे हैं इस समय, उनके कई बार गए होंगे दादा दादी के साथ या पापा मम्मी के साथ, डॉक्टर ने आंख में दवा डाली होगी, आंख की पुतली पूरी फैल जाती है, तुमको नहीं दिखती है, और फिर जब, अ, दवा डालने के बाद वो लोग कहते हैं कि हमको डॉक्टर साहब को दिख नहीं रहा है, तो डॉक्टर कहता है तीन चार घंटे में नॉर्मल दिखने लगेगा। ये एक्चुअली होता है कि अंदर का जो हमारा लेंस वगैरह सब कुछ है ना, वो पूरी तरीके से फैल जाता है।
तो हमको फोकस करने में आती दिक्कत। अच्छा, फैलाते क्यों है डॉक्टर? ताकि उसके अंदर तक का चेक कर सकें कि क्या दिक्कत है, ठीक है ना। तो ये जो डायलेट प्यूपिल को फैलाने की जो प्रोसेस है इसको कहा गया है मिड्रियासिस, ठीक है ना। बात समझ में आ गई? इसी प्रोसेस का नाम क्या है? Mydriasis. So that the back of the eye, आंख के पीछे का, काली पुतली के पीछे देखना पॉसिबल नहीं है, तो इसको फैला देते हैं। ऐसी है, फैल गई तो इसके अंदर अंदर से हम पीछे का देख सकते हैं, ताकि back of the eye can be examined. तो ये इसका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो तुम्हें फंक्शन में भी याद लिख सकते हो। Four hydroxy amphetamine act as an indirect sympathomimetic and cause the release of, कैसे कर रहा है? मैंने क्या बताया, वो रिसेप्टर पे एक्ट कर रहे थे, ये इनडायरेक्ट है, ये क्या करेंगे, नॉर epinephrine के रिलीज को बढ़ा देंगे कि और निकले नॉर epinephrine. नॉर epinephrine जाके अपने रिसेप्टर पे खुद ही काम कर लेगा, ये लोग रिसेप्टर पे जाके काम नहीं करेंगे, है ना। हम नहीं जा रहे रिसेप्टर पे, हम नॉर epinephrine को भेजेंगे, ठीक है, ठीक है। नर्व्स, ठीक है, फ्रॉम नर्व साइनेप्स, साइनेप्स याद है ना, साइनेप्स जहाँ जॉइंट होता है केमिकल निकलता है, विच लीड्स टू मेड्रियासिस। फिर फाइनली क्या होता है, आंख की बात करेंगे तो वहां पे मेड्रियासिस हो जाएगी, ओके। और क्योंकि केमिकल मैंने कहा कि क्या कहा था, जब डर लगता है तो आंखें फैलती हैं, ये दवा डाल के हम इतना ज़्यादा केमिकल डाल दिया है कि वो बहुत ज़्यादा आंखों को फैला देता है और डॉक्टर को आसानी हो जाती है पीछे का देखने में। केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर की बात करें तो सिंपल है, क्या है, प्रोपेन, तो हम लोग देख लेते हैं वन टू और थ्री। टू पे क्या है, प्रो, आ, प्रोपेन टू आइल, टू से जुड़ा हुआ है, और ये एजेनियम, इसको जोड़ दिया अलग से, एजेनियम, अमीन ना बोल के ग्रुप बना के एजेनियम करके जोड़ा गया है, ठीक है। और इसी के ये वन टू, टू पे इससे टू पे जुड़ा हुआ है, इस एजेनियम से टू पे प्रोपेन आइल जुड़ा हुआ है, इस प्रोपेन आइल के वन पर, इसके वन पर कौन जुड़ा हुआ है, फोर हाइड्रोक्सी, फोर हाइड्रोक्सी, ठीक है ना, फिनाइल। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ओके, नेक्स्ट आते हैं हम लोग, use it causes muscles in your eye to become relaxed, ठीक है, आंख की मसल्स को पूरी तरीके से रिलैक्स करता है। दिस वाइडन योर पीपल, तुम्हारे प्यूपिल को वाइडन करेगा, चौड़ा कर देता है। It is use to dilate, dilate मतलब फैलाना, चौड़ा करना, your pupil when you have an inflammatory condition, जब तुम्हारे पास इन्फ्लामेटरी इन्फेक्शन वगैरह हो जाता है, और in post surgery situation, surgery के बाद की जो सिचुएशन होती है वहां पे कई बार काम में आता है, in which this effect may be helpful. Surgery के बाद क्या डायलेट करना कई बार क्या रहता है, हेल्पफुल रहता है, तो दवाई डाल के हम लोग उसको डायलेट करके रखते हैं ताकि जो ऑपरेशन है, ठीक है ना, सही तरीके से जो हो चुका है आगे दिक्कत ना हो। स्टेबिलिटी स्टोरेज हम नहीं पढ़ेंगे। फॉर्मुलेशन की बात करें तो ऑप्थेल्मिक आई की बात करें तो ऑप्था, ऑप्था मतलब आंख, ऑप्थेल्मिक सोल्यूशन। ब्रांड की बात करें तो पैरामिड के नाम से मेड्रियासिस का मिड और पेयर, ठीक है ना, जोड़ करके पैरामिड बना दिया गया है। क्लियर है, चलें आगे। ओके, सूडोएफेड्रिन, सूडोएफेड्रिन की बात करें, ठीक है, PSE is a sympathomimetic drug, ठीक है, ऑफ the Phenethylamine and amphetamine chemical class, class दे दी है इसकी किस क्लास का। It may be used as nasal, नाक के लिए है, sinus decongestant, as a stimulant stimulate करेगा, और as wakefulness promoting agent in higher dose. अगर इसकी डोज बढ़ा दी तो ये स्टिमुलेंट हमको एक्टिवेट कर देगा बहुत ज्यादा, वेकफुल हमको जगा के रखेगा, ठीक है ना, अलर्ट रखेगा हाई डोज में। केमिकल नेम और स्ट्रक्चर की बात करें तो फिर से आओ पकड़ लें इसका, phenyl propane one ol, one, okay okay, one पे क्या लगा हुआ है, ये लगा हुआ है, हम्म, टू पे है मिथाइल अमीनो, वन और टू, ठीक है, और ये क्या आ गया थ्री। तो वन टू और थ्री, टू पर क्या है मिथाइल अमीनो, ये रहा मिथाइल अमीनो। अच्छा ये एस और एस, इससे परेशान नहीं होना, ये कई बार क्या रहता है ना, आर एस, आर एस टाइप की ना कॉन्फ़िगरेशन होती है, स्टीरियोकेमिकल एस्पेक्ट होता है जो कि अपने मतलब के नहीं है, तो इससे तुमको कोई भी फर्क नहीं पड़ना चाहिए, ये तुमसे अभी पूछा नहीं जाता है, तो इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ। ओके, तो अब ये क्या बोल रहा है, टू मिथाइल अमीनो वन, ठीक है, वन टू, टू पर क्या लिखा है, मिथाइल अमीनो लग गया, वन पर फिनाइल, इस वन के ऊपर ये क्या लगा हुआ है, फिनाइल ग्रुप लगा हुआ है, है ना, बेंजीन को फिनाइल बोलते हैं। प्रोपेन वन टू थ्री प्रोपेन और वन ओल, यानी कि ये मेरे पास जो मेन चेन है प्रोपेन वन ओल होगी, प्रोपेन वन ओल, ये मेरे पास मेन चेन होगी, इसमें टू पर लगा हुआ है मिथाइल अमीनो और वन पे लगा हुआ है फिनाइल। क्लियर है? आओ देखिए आगे। ओके, यूज की बात करें, pseudoephedrine use to relief nasal congestion, नाक की जकड़न कॉज्ड बाय कोल्ड, सर्दी खांसी जुकाम एलर्जी वगैरह से जो हो जाती है। Okay, it is also use to temporary relief sinus congestion, sinus वाला रिपीट कर रहा है जो पीछे था, ठीक है ना, उसी के लिए सारी बातें। स्टेबिलिटी स्टोरेज सेम है। फॉर्मुलेशन की बात करें तो सिरप और टैबलेट दोनों के रूप में पाया जाता है। ब्रांड की बात करें तो सूडाफेड, सूडोजेस्ट, वॉलफेड और एडविल के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। Okay, now agent with mixed mechanism, सबसे पहले डायरेक्ट देन इनडायरेक्ट, उसके दो ही ड्रग है हमारे कोर्स में, then agent with mixed mechanism. तो आओ देखें इसमें कौन कौन है। इसमें सबसे पहले आता है हमारे पास ephedrine. Ephedrine is a medication, ठीक है, एक दवा है और एक स्टिमुलेंट है जो हमें स्टिमुलेट करता है, एक्साइट करेगा। It is use to prevent low BP, आगे देखो फिर से low BP during anaesthesia. Anaesthesia के समय, बेहोशी के समय अगर बीपी हमारा लो हो जाए तब ये क्या करेगा, काम करेगा।
It has also been used for asthma, narcolepsy, आराम मिलते ही सो जाना। <laughs> कुछ लोगों को देखा है कुर्सी पे जहां मिले टिके, आराम मिले सो गए। अच्छा, कुछ लोग थके हुए होते हैं और कुछ लोगों को बीमारी है, अभी अभी सो के उठे हैं, लेकिन जहां अगर जरा सा कुर्सी पर लेट गए तो सो जाएंगे। जिन लोगों को बीमारी है ना उसके लिए इस्तेमाल होता है नेक्रो, आ, नार्कोलेप्सी, सॉरी क्या नाम है, नार्कोलेप्सी। आराम मिलते हैं, मतलब कुर्सी मिली, भले अभी सो के आया बिल्कुल फ्रेश है, लेकिन जहां थोड़ा सा शरीर टिक गया, शरीर को जहां आराम मिला, शरीर सो जाता है, ठीक है। इसमें बेचारे का दोष नहीं होता, बीमारी है ये, ठीक है। एंड ओबेसिटी, और क्या है, मोटापा, but is not the preferred treatment. But ये एक प्रीफर्ड ट्रीटमेंट नहीं है, हम करते हैं इसमें देते हैं, बट ये एक अच्छा, इसके लिए ठीक ठाक ट्रीटमेंट नहीं है। It is of unclear benefit in nasal congestion. Nasal congestion में इसका बेनिफिट अनक्लियर है कि है कि नहीं है, करता है बट अनक्लियर है। It can be taken by mouth, by injection into muscles, vein और जस्ट अंडर द स्किन, ठीक है ना, या स्किन के अंदर या मसल्स के अंदर या नसों के अंदर इसका इंजेक्शन दिया जाता है। तो आओ देखिए हम लोग केमिकल स्ट्रक्चर एंड नेम। देखो मैं फिर बता रहा था आर और एस, हमको यहाँ पर आर एस की जरूरत नहीं है, तो इसको हम लोग हटा देते हैं यहाँ से, ठीक है ना, ये यहाँ से हट गया। ओके, देखते हैं फिर से, ये आ गया वन टू थ्री, उधर ऑल था, इधर पे कुछ भी नहीं है। ये, ये मेरे पास क्या आ गया, आ, टू पर मिथाइल अमीनो, वन पर फिनाइल, और phenyl propane one ol, one two ol propane क्या आ गया, वन ऑल आ गया, ठीक है ना। आगे देखते हैं हम लोग यूज की बात करें, it is use to treat breathing problem, सांस लेने की जो दिक्कतें होती हैं उसको ठीक करने में हेल्प करता है। Nasal congestion as a decongestant, नाक के कंजेशन जकड़न को दूर करेगा। लो बीपी में भी ये काम करता है। स्टेबिलिटी स्टोरेज सेम है, पढ़ते आ रहे हैं लगातार। फॉर्मुलेशन की बात करें, टैबलेट और कैप्सूल के रूप में ये मार्केट में अवेलेबल है। ब्रांड नेम की बात करें तो ब्रोंकियार्ड, कॉर्फेड्रा एंड एमरफेड के नाम से ये मार्केट में अवेलेबल है। क्लियर है, चलें आगे। ओके, नेक्स्ट मेटारएमिनॉल, ठीक है ना, sold under the brand name Aramine. Metaraminol sold under the brand name Aramine. It is also known as metardrine, metardrine, ठीक है। It is a stereo isomer. Stereo isomer जो बता ना, आर और एस कॉन्फ़िगरेशन जो होती है, ये आइसोमरिज्म का एक पार्ट है, ठीक है, हमको वहां नहीं जाना है। स्टीरियो आइसोमर है meta hydroxy norephedrine, three beta dihydroxy amphetamine. जो बच्चे लर्न करने की क्षमता अच्छी है याद करें, और जिनकी लर्न करने की क्षमता अच्छी नहीं है इस लाइन को हटा देना, ठीक है ना। सिंपल रखना है, पास होना है बढ़िया नंबरों से, ठीक है। इट इज पोटेंट सिंपल, पोटेंट मतलब बहुत ताकतवर, बहुत जल्दी बहुत अच्छा इफेक्ट देगा ये। सिम्पैथोमिमेटिक अमीन है, used in the prevention and treatment of hypotension. Again hypotension मतलब low BP, particularly as complication of anaesthesia, है ना। जनरली जो बीपी यहाँ पे हम देख रहे हैं कैसा हो रहा है, लो हो जा रहा है एनेस्थीसिया के टाइम पर। तो कॉमन वर्ड याद कर लो, ये लगा सकते हो। It is an alpha one, one मत याद रखो, alpha adrenergic receptor agonist with some beta effect, कुछ इसका बीटा इफेक्ट भी होता है। केमिकल नेम की अगर हम बात करें तो आओ देखें क्या है। फिनॉल, ये रहा मेरे पास फिनॉल, वन टू और थ्री। थ्री पे क्या लगा हुआ है, वन टू एंड थ्री। टू पर अमीनो है, ये रहा टू पर अमीनो है, वन पर हाइड्रोक्सी है, वन पर हाइड्रोक्सी है, प्रोपाइल है एक दो और तीन प्रोपाइल है, ठीक है ना। तो वन पर हाइड्रोक्सी, टू पर अमीनो और वन टू थ्री प्रोपाइल हो गया, एंड देन फिनॉल, ये इसका नाम आ गया। यूज की बात करें, used for prevention and treatment of acute, ठीक है, हाइपोटेंसिव स्टेट। किसके लिए काम में आता है? प्रिवेंशन, रोकने के लिए, ट्रीट करने के लिए, acute hypotensive state occurring with spinal anaesthesia. वही एनेस्थीसिया वाली बात आ गई स्टार्टिंग वाली, जो लोग ध्यान से पढ़ रहे हैं उनको ये बात समझ में आ रही होगी। It is also indicated as adjunctive treatment of hypotension due to haemorrhage. अगर हैमरेज यानी कि वही मैंने कहा शरीर के अंदर कोई पंक्चर वंक्चर हो जाए, खून निकल रहा है, उसकी वजह से अगर बीपी लो हो गया है, उस केस में भी हम लोग इसको साथ के ट्रीटमेंट में दे सकते हैं। ओके, रिएक्शन टू इंडिकेशन, ठीक है, हाइपोटेंशन किस किस वजह से हो गया है, हैमरेज की वजह से, या कोई मेडिसिन रिएक्ट कर गई है, या कोई सर्जरी के टाइम कॉम्प्लिकेशन हो गई है, या शॉक सदमा लग गया है, ठीक है ना, या ट्रॉमा या ट्यूमर है, इन सब केस, किसी भी केस की वजह से अगर हाइपोटेंशन हो गया है तो उसमें हम लोग इसको दे सकते हैं। स्टेबिलिटी ऑर्डर सेम है, फॉर्मुलेशन सोल्यूशन के रूप में है मार्केट के अंदर ये, और नाम है एरामाइन। क्लियर है? और ये हमारे पास लेक्चर हमारा खत्म हो जाता है। क्लियर है? तो मजा आया लेक्चर में, ठीक है। लेक्चर अब रेगुलर आते रहेंगे, कोशिश करो नोट्स पहले निकाल के रख लो, ठीक है, और साथ साथ में उस पर टिक मारते जाओ, देखते जाओ उसमें क्या क्या चीजें हैं। और पता है ना क्या करना है, थोड़ा सा लेट हो गया मैं, बताया मैंने तबीयत ठीक नहीं थी जिसकी वजह से लेक्चर डिले हुआ है, बट आप लोग निराश ना हो, मैं हर हालत में फेब से पहले पहले, फेब के एंड से पहले पहले आपका पूरा कोर्स मैं फिनिश कर दूंगा, ठीक है ना। जितना पढ़ा दिया है उतना अच्छे से बार बार रिवाइज करें, एग्जाम के लिए प्रिपेयर रहें, कोरोना के चक्कर में ना रहें कि कोरोना है ऑनलाइन हो जाएगा या कुछ हो जाएगा। बहुत ज़्यादा संभावना है कि पेपर तो होंगे, बात समझ में आ रही है, पेपर तो होंगे, ठीक है ना। और किसी टाइप की हेल्प चाहिए तो उसको हम देखेंगे। बहुत से बच्चे कुछ और सब्जेक्ट के लिए भी बोल रहे हैं, बच्चों मैं पढ़ा दूंगा लेकिन पहले एक सब्जेक्ट कर दूं मैं, अगर मैं दूसरे सब्जेक्ट पे चला गया तो ये भी पूरा नहीं हो पाएगा, वो भी पूरा नहीं हो पाएगा, बीच में हिलक जाएगा, सारा खेल खराब हो जाएगा। तो एटलीस्ट ये सब्जेक्ट मैं करा रहा हूँ तो इसके लिए मेरे पर भरोसा रखो। जब मैं दूसरे सब्जेक्ट पे आऊँगा लास्ट में, तब मैंने सोचा एक काम कर लेंगे, जो टफ टॉपिक्स हैं उनकी एक वोटिंग करवा लेंगे, जो टफ टॉपिक्स हैं उनको मैं पहले ले लूँगा, खत्म करा दूंगा, जिससे कि तुम लोगों को एग्जाम में काफ़ी हद तक हेल्प मिल सके, ठीक है ना। कोशिश करूंगा मैं फेब एंड तक ना जाऊं, फेब के पहले ही पहले इसको मैं क्या करूं, खत्म करा दूं इसको। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा। बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आते हैं, बहुत अच्छा लगता है, बहुत सारे बच्चे मेरे को अप्रिशिएट कर रहे हैं, ठीक है। आप लोगों का प्यार मेरे को मोटिवेट करता है ये सारी चीज़ें करने के लिए। तो ऐसे ही पढ़ना है, ठीक है ना। कमेंट्स की बात नहीं कर रहा मैं, कमेंट्स तो डैट इज़ गुड, उससे मेरे को वाकई में काफ़ी अच्छा लगता है, गुड फील होता है मेरे को कि एटलीस्ट मेरी मेहनत काम आ रही है, ठीक है। लेकिन मैं रियल खुशी मेरे को तब होगी जब आप लोग क्या करोगे, एग्जाम में अच्छे से पास होगे और फिर मेरे को कमेंट करोगे सर आपके लेक्चर से हमको इतने अच्छे नंबर मिले। वो मेरे लिए रियल गिफ्ट होगा मेरे लिए, ठीक है ना। एक तरह से कह लो कि मेरी दक्षिणा होगी वो, जब तुम्हारे अच्छे नंबर आएंगे और वो नंबर के बारे में तुम मेरे को कमेंट करके बताओगे कि सर हमारे नंबर इतने अच्छे आए हैं, ठीक है। और मेरी तरफ से जितना कोशिश होगा मैं करूंगा। और तुमको क्या करना है, रिवाइज करना है, रिवाइज करना है और रिवाइज करना है। रिवीजन ही सिलेक्शन है, रिवीजन से ही अचीवमेंट मिलेगी, रिवीजन ही जिंदगी के सारे काम बनाती है। जिस चीज का रिवाइज करोगे जिंदगी में उस चीज में एक्सपर्ट हो जाओगे। क्लियर है? तो पढ़ते रहो, ऑल द बेस्ट।